हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? Bills of Exchange के थर्ड लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने Bills of Exchange के कुछ प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स कवर करने शुरू किए थे, जिसमें हमने कई सारी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की चर्चा करी थी। आज के लेक्चर में भी हम लोग अपने कॉन्सेप्ट्स को आगे बढ़ाएँगे और स्टडी मटेरियल के कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के मैं अपने लेक्चर को शुरू करता हूं। आप लोग अपने रजिस्टर्स में फ्रेश हेडिंग डाल सकते हैं, Retirement of Bill under Rebate. तो पहले हम लोग लिख लेते हैं इसमें सारी चीजों को और फिर इसको समझेंगे, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ लिखना शुरू कीजिएगा। तो इसमें आप लोग पहला एरो डाल के लिखना retire, uh, Retirement of Bill under Rebate, इसकी हेडिंग डाल के इसमें लिखना शुरू करना, फर्स्ट एरो डाल के when the acceptor of bill, bracket में लिख लेना drawee, <clears throat> pays the amount of bill before the due date, it is known as retirement of bill. Retirement of bill. Next arrow डाल के लिखना, in such a case, in such a case the holder of bill, bracket में लिख लेना drawer, allows a deduction for the interest involved. Interest involved. This is known as, this is known as rebate. This is known as rebate. और rebate word को आप अंडरलाइन कर लेना।
नेक्स्ट एरो डाल के लिखना, rebate is, rebate is an expense oblique loss for the drawer, for the drawer and an income for the drawee, for the drawee. Next arrow, accounting treatment, accounting treatment. तो इसमें सबसे पहले in the books of drawer, in the books of drawer entry लिखना, कैश या bank account debit, rebate account debit to bills receivable account. तो ये हो गई entry in the books of drawer. Similarly in the books of drawee, in the books of drawee, इसमें एंट्री लिखना आप लोग, bills payable account debit to cash या bank account to rebate account, to rebate account. ये एंट्री हो गई। अच्छा सर, Rebate कैलकुलेट कैसे करते हैं? Rebate कैलकुलेट कैसे करते हैं तो उसके लिए भी लिख लो आप लोग, rebate is equal to bill amount into rate upon 100 into Remaining period upon 12। एक और स्टार डाल के लिखना, रिमेनिंग पीरियड का क्या मतलब हुआ? Remaining period, period between actual date of payment, actual date of payment and due date of bill, and due date of bill. बस इतना आपको लिखना है इस कॉन्सेप्ट के अंदर। तो आई होप ये कॉन्सेप्ट आपने मेरे साथ साथ नोट डाउन कर लिया होगा। अब इसको जल्दी से समझना शुरू करते हैं, बहुत सिंपल है, कुछ खास है नहीं। देखो जी, सबसे पहले मैं आपको लास्ट लेक्चर का जो लास्ट कॉन्सेप्ट हमने कवर किया था उस पर लेके जाता हूं। कौन सा कॉन्सेप्ट कवर किया था हमने सबसे लास्ट में? रिन्यूअल ऑफ बिल का। रिन्यूअल ऑफ बिल का हमने कॉन्सेप्ट कवर किया था, बल्कि एग्जॉस्टिवली कवर किया था और उसके ऊपर हमने बल्कि क्वेश्चन भी करे थे, ठीक है। तो रिन्यूअल ऑफ बिल में देखो क्या होता था, फर्क समझना। रिन्यूअल ऑफ बिल में ड्यू डेट मान लो यहां होती थी, बिल की ड्यू डेट होती थी यहां पे, और जो एक्चुअल पेमेंट होती थी उसमें एक्चुअल पेमेंट क्या ड्यू डेट पे होती थी? The answer is no. जो एक्चुअल पेमेंट होती थी वो ड्यू डेट के आगे होती थी, वो ड्यू डेट के आगे होती थी, है ना। बेसिकली क्या होता था, पुराने बिल को कैंसिल करके हम नया बिल बनाते थे और पीरियड का एक्सटेंशन दे देते थे ड्रॉई को, और इसलिए मैंने बोला कि जो ओरिजिनल ड्यू डेट है उससे आगे जाके पेमेंट होती थी बिल की। इसलिए यहां पे क्या होता था, बेसिकली क्या है, ये डिलेड पेमेंट, आप कह सकते हो डिलेड पेमेंट है, ये डिलेड पेमेंट है, देर से हो रही है पेमेंट। तो जब देर से पेमेंट होती थी तो हम क्या बोलते थे कि भाई ठीक है, पेमेंट देर से हो रही है, पेमेंट रिसीव हो रही है ड्रॉअर को, तो क्योंकि ड्रॉअर को पेमेंट देर से मिल रही है तो उसको हम लोग एक इंटरेस्ट अलाउ करते थे, है ना। और ड्रॉई के लिए क्या होता था, ये इंटरेस्ट बियर करता था, वो, वो इंटरेस्ट बियर करता था, है ना। यानी ड्रॉअर के लिए ये इंटरेस्ट इनकम होती थी क्योंकि उसको बिल के अलावा, बिल के अमाउंट के अलावा इंटरेस्ट भी मिलता था, और ड्रॉई के लिए ये इंटरेस्ट खर्चा होता था क्योंकि उसको बिल के अलावा एक्स्ट्रा इंटरेस्ट भी पे करना पड़ता था। This was renewal of bill. अब आप Retirement of Bill में क्या होगा, Retirement of Bill, अब मैं रिटायरमेंट की बात करता हूं आपसे। <clears throat> Retirement of bill में कहानी एकदम उल्टी होगी। उल्टी होगी का क्या मतलब? सेम वे में मैं आपको बताता हूँ, सेम वे में बताता हूँ। तो अगर ड्यू डेट यहाँ पे पड़ रही है, अगर ड्यू डेट यहाँ पे पड़ रही है किसी बिल की, तो Retirement of Bill में क्या कहानी होती है? Retirement of Bill में ड्रॉई अच्छा बच्चा होता है, ड्रॉई अच्छा बच्चा होता है, वो ड्यू डेट से पहले ही आके पेमेंट कर देता है। तो अगर ड्यू डेट मेरी यहाँ पड़ रही है तो एक्चुअल पेमेंट उससे पहले ही हो जाती थी, एक्चुअल पेमेंट उससे पहले हो जाती थी, सपोज यहाँ पे, है ना। तो एडवांस कह सकते हो आप, अर्ली पेमेंट, अर्ली पेमेंट कह सकते हो। तो ड्रॉ यहाँ पे अर्ली पेमेंट देकर दे देता है ड्रॉअर को। तो अब यहाँ पे कहानी क्या होगी, द मोमेंट मैं कह रहा हूँ ये अर्ली पेमेंट है, तो अब आप दोबारा सोचना, जब ड्रॉई ड्रॉअर को अर्ली पेमेंट कर रहा है, वक्त से पहले पेमेंट कर रहा है, तो क्या अब उल्टा होगा नहीं हो जाएगा? क्या अब ड्रॉई नहीं बोलेगा ड्रॉअर से, देखो मैं तुम्हें टाइम से पहले पे कर रहा हूँ तो मुझे कुछ डिस्काउंट दे दो, मुझे आपसे कुछ डिस्काउंट चाहिए क्योंकि मैं आपको ड्यू डेट से पहले पेमेंट दे रहा हूँ आके, है ना। तो यहाँ पे क्या होता था, तो यहाँ पे क्या होता है बोलना चाहिए, जो ड्रॉई होता है उसको कुछ रिबेट मिल जाता है, कुछ डिस्काउंट मिल जाता है, है ना। और कोरेस्पॉन्डिंगली ड्रॉअर को क्या करना पड़ता है, ये रिबेट को बियर करना पड़ता है, है ना। तो मैं क्या कहता हूँ, ड्रॉई को रिबेट रिसीव होता है और ड्रॉअर को रिबेट अलाउ करना पड़ता है। तो आप खुद सोचो, अगर सपोज सौ रुपए देने थे, बिल के पैसे थे सौ रुपए, और अगर रिबेट दे देता है, सपोज ड्रॉ रिबेट दे देता है दस रुपए का, तो एक्चुअल में जब ड्यू डेट से पहले पेमेंट हो रही होगी तो तब कितने रुपए की पेमेंट होगी, नाइंटी रुपीज की पेमेंट होगी। तो ये जो दस रुपए का जो रिबेट हो गया, ये ड्रॉअर के लिए क्या हो गया, ड्रॉअर रिबेट अलाउ कर रहा है, उसको देना पड़ रहा है, तो उसका कुछ नुकसान हो रहा है, तो ड्रॉअर के लिए ये खर्चा हो जाता है। और ड्रॉई की अगर मैं बात करूँ, ड्रॉई को नब्बे दस रुपए का रिबेट मिल रहा है, भाई देखो ना, उसको सौ रुपए पे करने थे लेकिन वो अब पे कर रहा है सिर्फ नब्बे रुपए, तो उसको दस रुपए का फायदा हो रहा है, तो ये रिबेट ड्रॉई के लिए क्या हो जाएगा, एक इनकम हो जाएगी। Just like discount received and discount allowed, जिस प्रकार से हम डिस्काउंट अलाउड बोलते थे, क्या होता था, वो खर्चा होता है, डिस्काउंट रिसीव्ड एक इनकम होता है। सिमिलरली रिबेट जो ड्रॉर अलाउ कर रहा है तो वो उसके लिए खर्चा है, और ड्रॉई जो जिसको रिबेट मिल रहा है, जिसको रिसीव हो रहा है, वो उसके लिए इनकम है। अकॉर्डिंगली मेरे कॉन्सेप्ट का देखो अब नाम क्या पड़ गया, इसी चीज को देखो बोलते हैं Retirement of Bill, इसी चीज को हम बोलते हैं Retirement of Bill. और इसलिए मैंने कॉन्सेप्ट की हेडिंग देखो क्या डाली, Retirement of Bill under Rebate, है ना। क्योंकि जब रिटायर होता है बिल, रिटायरमेंट का मतलब क्या हुआ, पहले तो अर्ली पेमेंट, ड्यू डेट से पहले पेमेंट करना बिल की, और जब ड्यू डेट से पहले पेमेंट होती है तो वहाँ पे हम लोग रिबेट की बात करते हैं।
This is the concept of retirement of bill. तो देखो यही चीजें लिखी है, तो क्या लिखा है एक बार रीड करेंगे जल्दी जल्दी से। When the acceptor of bill, acceptor of bill कौन हुआ, हम यहाँ ड्रॉई की बात कर रहे हैं, pays the amount of bill before the due date, before the due date it is known as retirement of bill. तो मैंने क्या बोला, ड्रॉई क्या है यहाँ पे, अच्छा बच्चा है। जब हम, आ, रिन्यूअल ऑफ बिल की बात करते थे वहां पे ड्रॉई गंदा बच्चा होता था क्योंकि उसको एक्सटेंशन मांगता था पीरियड की, बेसिकली वो पेमेंट देर से करता था। यहाँ पे वो पेमेंट जल्दी कर रहा है तो ड्रॉई अच्छा बच्चा है। In such a case the holder of bill that is drawer allows a deduction for the interest involved, uh, this is known as rebate, है ना। तो मैंने यही देखो डिडक्शन बोली ना, सौ रुपए का अगर बिल था, हमारे एग्जांपल में सौ रुपए का बिल था, तो दस रुपए का उसने एक डिडक्शन दे दिया, एक रिबेट दे दिया और सिर्फ उसके बदले नब्बे रुपए लिए, तो इसको हम क्या बोलते हैं, रिबेट बोलते हैं। और रिबेट क्या हुआ मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी। रिबेट आप खुद आप लॉजिकली सोच सकते हो। ड्रॉर के लिए क्या है रिबेट, ड्रॉर के लिए खर्चा है या नुकसान है क्योंकि उसको अलाउ करना पड़ रहा है, और ड्रॉई के लिए रिबेट क्या है, ये एक इनकम है क्योंकि उसको रिबेट मिल रहा है। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया, अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया तो अब मैं दोबारा आपसे बोलूंगा, क्या जर्नल एंट्रीज आप रटोगे या आप खुद बना सकते हो? जर्नल एंट्री आपको इस चैप्टर में खुद बनाने की कोशिश करनी है। मैंने लास्ट लेक्चर में भी बोला था, मैं इस लेक्चर में भी बोलूंगा, और जब तक एक चैप्टर चलता रहेगा तब तक मैं बार-बार ये बात बोलूंगा ताकि आप लोग, अ, बजाय रटने के अपने आप क्वेश्चन पढ़ो और खुद में खुद एंट्रीज बनाना शुरू कर दो। देखो लॉजिकली सोचना, अगर मैं बोलूं ड्रॉअर की बुक्स में एंट्री कैसे होगी, ड्रॉअर के बुक्स में एंट्री कैसे होगी, तो ड्रॉअर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना, बिल के अगेंस्ट उसे पैसा मिल रहा है। मैं ये एग्जांपल लूंगा, मैंने सौ रुपए का बिल बोला था और दस रुपए का रिबेट बोला था, तो मैं इसी को एग्जांपल लेके चलता हूं। तो जब मैंने बोला ड्रॉअर को क्या हो रहा है, बिल के अगेंस्ट पैसा मिल रहा है, तो एक सौ रुपए का बिल था ड्रॉअर के लिए, बिल रिसीवेबल था, एसेट था, तो वो सौ रुपए का बिल रिसीवेबल अब खत्म हो जाएगा क्योंकि पैसा उसको मिल रहा है तो एसेट खत्म हो रहा है, तो सौ रुपए से हमने बिल रिसीवेबल को क्रेडिट कर दिया। अब उन सौ रुपए के बिल के बदले में एक्चुअली में मिल कितने पैसे रहे हैं, क्या पूरे सौ रुपए मिल रहे हैं या सिर्फ उसमें से दस, अ, नब्बे रुपए मिल रहे हैं? द आंसर इज उसमें से सिर्फ नब्बे रुपए मिल रहे हैं। तो कैश या बैंक में हमें एक्चुअली में कितना पैसा ड्रॉअर को रिसीव हो रहा है, ninety rupees, ninety rupees receive हो रहा है। और दस रुपया क्या है, हमने बोला रिबेट ड्रॉअर के लिए भाई खर्चा है, नुकसान है, तो दस रुपए का नुकसान है, नुकसान को खर्चे को हमेशा डेबिट करते हैं, तो दस रुपए के खर्चे को हम लोग डेबिट कर देंगे और अकॉर्डिंगली आपकी सिंपल सी स्ट्रेट फॉरवर्ड एंट्री बन जाएगी। <clears throat> ड्रॉई की बात करो, अगर ड्रॉअर का समझ आ गया तो बस ड्रॉई के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो। अब ड्रॉई के लिए ये बिल क्या है, उसके लिए बिल पेएबल है, एक लाइबिलिटी थी, अब ये लाइबिलिटी खत्म हो रही है क्योंकि वो पे कर रहा है, तो सौ रुपए की लाइबिलिटी बिल पेएबल की खत्म हो गई ड्रॉई की, तो सौ रुपए से बिल पेएबल को डेबिट कर देगा।
अब वो सौ रुपए की लाइबिलिटी के बदले कितने रुपए दे रहा है एक्चुअली में? क्या पूरे सौ रुपए पे कर रहा है या सिर्फ नब्बे रुपए पे कर रहा है? The answer is वो सिर्फ नब्बे रुपए पे कर रहा है। तो एक्चुअली में कैश या बैंक के थ्रू क्या कितने रुपए की पेमेंट हो रही है? नाइनटी रुपीज की पेमेंट हो रही है। और दस रुपए का क्या फिर सर? दस रुपए का क्या बोला हमने? ड्रॉई के लिए क्या है? फायदा है, इनकम है, गेन है। तो फायदे को क्या करते हैं हमेशा हम लोग क्रेडिट करते हैं। तो रिबेट को हम दस रुपए की क्या बोल देंगे? इसको हम लोग क्रेडिट कर देंगे। बन गई आपकी एंट्री। तो I hope भाई एंट्री आप अपने आप बना पाओगे। अभी तक मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं जितनी भी हमने एंट्री सीखी लास्ट लेक्चर में और अभी के हम, मैं आपको पूरा सारी एंट्रीज के पीछे की कहानी और लॉजिक बताते हुए चलूं ताकि आप लोग अपने आप से एंट्री बना पाओ। अब एक छोटी सी बात और, जब हम लोग रिबेट की बात कर रहे हैं, ऑल्दो रिबेट बहुत कॉमन सेंस है कैलकुलेशन उसकी, क्वेश्चन भी कराऊंगा स्टडी मटेरियल के तो आपको और भी आ, समझ आ जाएगा कि भैया हाँ बिल्कुल ही कॉमन सेंस की बात है। बट रिबेट अगर मैं बोलूं कैलकुलेट कैसे करोगे तो उसका भी एक मैंने एक फॉर्मूला छोटा सा लिख दिया। बिल का अमाउंट, जितने भी रुपए का बिल है, इंटरेस्ट रेट रिबेट का कोई रेट पर एनम दे रखा होगा आपको, पर एनम का रेट आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा, वो ले लिया, इनटू पीरियड बेसिस में होगा, किस पीरियड के लिए आप रिबेट अलाउ करोगे भाई, जितनी महीने या जितने भी दिन की अर्ली पेमेंट होगी उस पीरियड का ही तो आप इंटरेस्ट अलाउ करोगे या रिबेट अलाउ करोगे। तो इसलिए मैंने बोला रिमेनिंग पीरियड अपॉन ट्वेल्व। तो सपोज अगर बिल था तीन महीने का, लेकिन जो ड्रॉई है उसने पेमेंट दो महीने में ही कर दी, तो तीन महीने का बिल था, दो महीने में पेमेंट कर दी, तो कितनी अर्ली पेमेंट कर दी? आप बोलोगे सर एक महीना जल्दी पेमेंट कर दी, एक महीना जल्दी पेमेंट कर दी। तो जो ये एक महीना जल्दी पेमेंट कर दी, इस एक महीने के लिए हम लोग रिबेट कैलकुलेट करेंगे। तो यही मैंने रिमेनिंग पीरियड का मीनिंग में लिख दिया, period between actual date of payment and due date of bill. Due date थी बिल की तीन महीने बाद, लेकिन पेमेंट हो गई दो महीने में, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, इन दोनों के बीच का जो पीरियड हो गया एक महीने का, इस पीरियड का हम लोग रिबेट कैलकुलेट कर लेंगे। This is the whole concept of retirement of bill under rebate. तो I hope पहले तो आपको पूरे कॉन्सेप्ट और कहानी की क्लैरिटी मिल गई होगी। अगर आपको ये समझ आ गया है तो चलो हम लोग फटाफट से स्टडी मटेरियल का इसके ऊपर क्वेश्चन कर लेते हैं। चलो, तो आप लोग अपने स्टडी मटेरियल में पेज नंबर 6.12 पे खोलना, illustration number three, illustration number three, page number दोबारा बोल रहा हूं 6.12। तो छोटा सा इलस्ट्रेशन है, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, पढ़ना मेरे साथ साथ। On first January 2020 Ankita sells goods for rupees 5 lakh to Bhavika and draws a bill at 3 months for the amount. तो क्या हुआ, अंकिता ने भाविका को कुछ गुड्स बेचे 5 लाख रुपए के और बदले में आ, क्या किया, 3 महीने का एक बिल ड्रॉ किया। तो पहले तो भाई जब भी बिल्स ऑफ एक्सचेंज के क्वेश्चन करो, मैंने पहले भी बोला आपको, पार्टीज आइडेंटिफाई कर लो। इतनी कहानी पढ़ के I am sure आप पार्टी आइडेंटिफाई कर पा रहे होगे। अंकिता ने गुड्स सेल करा, ठीक है, अंकिता के लिए सेल्स हुई और बदले में एक बिल ड्रॉ कर दिया। तो अंकिता कौन हो गई मेरी, ड्रॉर हो गई। और भाविका कौन हो गई, भाविका हो गई ड्रॉई।
ठीक है, तो पहले हम लोग पार्टीज आइडेंटिफाई कर लेंगे। आगे Bhavika accepts it and returns it to Ankita. तो जैसा कि भाई आपको पता ही है, जो ड्रॉई होता है वो बिल एक्सेप्ट करता है, तो बस वही लिखा है, भाविका ने बिल एक्सेप्ट कर लिया। ऑन फर्स्ट मार्च 2020, अब डेट्स का ध्यान रखना, बिल ड्रॉ कब हुआ? <clears throat> 1 जनवरी 2020 को। बेसिकली 1 जनवरी को सेल हुई और सेम डेट पे बिल ड्रॉ हो गया। अब आगे कहानी बोल रहा है, on first March 2020 Bhavika retires her acceptance under rebate of 12% per annum. 12% per annum. वो आपसे मांग रहा है record the transaction in the journals of Ankita and Bhavika, that is drawer and drawee दोनों की बुक्स में आपको एंट्री रिकॉर्ड करनी है। अब लास्ट लेक्चर के एंड में मैंने Illustration 2 कवर कराया था जो रिन्यूअल ऑफ बिल के ऊपर था, उसमें भी सेम कहानी थी, आपको दोनों ड्रॉअर और ड्रॉई की बुक्स में एंट्री करनी थी और मैंने आपको लेक्चर में ड्रॉअर की बुक्स में एंट्री करवाई थी और ड्रॉई की बुक्स में एंट्री मैंने आपको होमवर्क में दी थी। तो अब यहाँ पे मैं उल्टा करता हूँ, यहाँ पे हम काम, क्या काम करते हैं, हम लोग ड्रॉई की बुक्स में एंट्री अभी कर लेते हैं और ड्रॉअर की बुक्स में एंट्री आप लोग खुद होमवर्क में करके देखना। ठीक है, तो हम लोग किसकी बुक्स में एंट्री करेंगे, भाविका की बुक्स में एंट्री करके मैं आपको दिखाऊँगा, दैट इज ड्रॉई की बुक्स में। हर क्वेश्चन में अगर ड्रॉअर की बुक्स में एंट्री करा दूँगा तो आप बोलोगे सर आप हर बारी ड्रॉ ड्रॉअर की बुक्स में कराते रहते हो, ड्रॉई की बुक्स को आप छोड़ देते हो, इसलिए मैं यहाँ पे ड्रॉई की बुक्स में एंट्री करा रहा हूँ। ठीक है, चलिए जी आ जाओ जी। तो हम लोग करते हैं भाई Illustration नंबर 3, बेहद छोटा सा और सिंपल सा क्वेश्चन है आपका Illustration नंबर 3। <clears throat> तो मैंने आपसे बोला हम किसकी बुक्स में एंट्री कर रहे हैं, लिख लेते हैं in the books of, in the books of Bhavika. ठीक है, और ब्रैकेट में आप लिख सकते हो ड्रॉई, एग्जाम में भी अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो ड्रॉई। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नाम जरूर लिखना कि किसकी बुक्स में एंट्री कर रहे हो, और ब्रैकेट में आप ड्रॉई भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो जी, तो डेट वाइज एंट्री करेंगे। तो पहले तो वही फर्स्ट जनवरी 2020 को सेल हुई। ठीक है, तो बेचा किसने, अंकिता ने भाविका को बेचा, तो भाविका के लिए क्या हो गई, परचेज हो गई। तो हमें फर्स्ट जनवरी को परचेज की एंट्री रिकॉर्ड करनी होगी। तो purchase account debit to Ankita's account, to Ankita's account. कितनी रुपए की परचेज है, 5 लाख रुपए की, 5 लाख, राइट। अच्छा, सेम डेट पे फिर बिल ड्रॉ हुआ, तो भाविका ने बेसिकली क्या किया, बिल एक्सेप्ट किया, तो भाविका के लिए ये बिल्स पेबल हो गया। तो क्या एंट्री हो जाएगी, अंकिता को हम डेबिट कर देंगे, Ankita's account debit To bills payable account. Short में लिख रहा हूं बीपी, लेकिन एग्जाम में बीपी नहीं लिखना भाई, एग्जाम में पूरा लिखना है, लेकिन अभी मैं शॉर्ट में बीपी लिख रहा हूं। BP means bills payable, BP means blood pressure नहीं, मतलब ब्लड प्रेशर नहीं है, बिल्स पेबल है। तो भाई ध्यान से लिखना। और एग्जाम में दोबारा कह रहा हूं, हम क्लास में बीआरबीपी लिखना शुरू करते हैं तो बच्चे टेस्ट में और एग्जाम में भी बीआरबीपी लिखना शुरू करते हैं। कृपया ऐसा मत करना, एग्जाम में प्रॉपरली लिखना। अभी समय बचाने के लिए हम बीआरबीपी लिख देंगे, ठीक है। तो Ankita account debit to bills payable account हो गई मेरी एंट्री खत्म। अब सबसे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि मुझे एक बात बताओ, यहीं पे कर रहा हूं, हालांकि एग्जाम में ऐसी करने की जरूरत नहीं, बस आपकी क्लैरिफिकेशन के लिए बता रहा हूं। अगर मैं आपसे पूछूं, पूछूं कि ये ड्यू, जो बिल है इसका ड्यू डेट क्या पड़ेगा, तो बिल है भाई तीन महीने का, तीन महीने का बिल है। तीन महीने बाद कोरस्पॉन्डिंग डेट क्या पड़ेगी, आप बोलोगे पड़ेगी first, <clears throat> first April, first April, हाँ फर्स्ट अप्रैल 2020 पड़ेगी मेरी due date, first April 2020 due date पड़ेगी। अच्छा, जब मैं इसमें तीन दिन के ग्रेस पीरियड को ऐड कर दूंगा तो आप बोलोगे सर डेट पड़ेगी फोर्थ अप्रैल 2020। तो एग्जैक्ट मैच्योरिटी डेट मतलब बिल एक्चुअली में ड्यू कब होगा, ये फोर्थ अप्रैल को ड्यू होगा। अब क्वेश्चन ने क्या बोला, क्वेश्चन ने आपसे बोला कि भाविका ने कौन सी डेट को पेमेंट कर दी, मतलब कौन सी डेट पे बिल को रिटायर कर दिया, फर्स्ट मार्च को कर दिया। फर्स्ट मार्च को भाविका ने बिल रिटायर कर लिया, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इसमें रिबेट की कैलकुलेशन करनी है, क्योंकि इसमें रिबेट का रेट दे रखा है ट्वेल्व परसेंट पर एनम का, है ना, ट्वेल्व परसेंट पर एनम का रिबेट आपको बता रखा है क्वेश्चन में। तो आपके पहले मैं आपके साथ ये डिस्कस करना चाहता हूं कि भाई रिबेट कितने महीने का निकलेगा। अब यहां पे थोड़ा सा हाँ हमको केयरफुल रहना और कुछ नहीं, थोड़ी सी एक बहुत सिंपल बात का ध्यान रखना है। आप क्या बोलोगे, आपका जो प्राइमा फेसी है, जो सबसे पहले दिमाग आपका बोलेगा सर पेमेंट हो रही है फर्स्ट मार्च को, ड्यू डेट बिल की बढ़ रही थी फोर्थ अप्रैल की, तो हमें फर्स्ट मार्च से फोर्थ अप्रैल के बीच का पीरियड लेके इस पीरियड का रिबेट निकालना चाहिए। ये आपका दिमाग बोलेगा और लॉजिकली ठीक भी है, लॉजिकली ठीक है ये आपकी बात, ठीक है। बट जब हम कैलकुलेशन करेंगे अपने क्वेश्चंस में, एग्जाम में, तो हम क्या करेंगे, हम एग्जैक्ट महीने में कैलकुलेशन करेंगे। हम एग्जैक्ट महीने का आपको कैलकुलेशन करनी होगी, आपको टेक्निकल ऐसी डेज की टेक्निकलिटी में नहीं पढ़ना होगा, आपको एग्जैक्ट महीने की कैलकुलेशन करनी होगी। तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे कि सर फर्स्ट अप्रैल को एक्चुअल ड्यू डेट थी, ग्रेस पीरियड छोड़ दो, फर्स्ट अप्रैल को ड्यू डेट थी और पेमेंट हो गई फर्स्ट मार्च को, तो कितने महीने पहले पेमेंट हो गई, वन मंथ पहले पेमेंट हो गई, एक महीना पहले पेमेंट हो गई। तो रिबेट हमारा निकलेगा कितने महीने का, एक महीने का।
लेकिन अगर क्वेश्चन में आपको वो बोलता कि बिल रिटायर हुआ फर्स्ट मार्च को नहीं, बिल रिटायर हुआ फोर्थ मार्च को, सपोज क्वेश्चन आपसे बोलता, हालांकि इस क्वेश्चन ने बोला नहीं है लेकिन मैं बोल रहा हूं सपोज क्वेश्चन में लिखा होता कि बिल रिटायर हुआ फोर्थ मार्च को, तो अगेन फिर वही मैं आपसे पूछूंगा, अगर बिल फोर्थ मार्च को रिटायर हो रहा होता तो फिर आप कौन से पीरियड का रिबेट निकालते, कितने पीरियड का आप रिबेट कैलकुलेट करते? आप बोलोगे सर अभी तो आपने बोला कि इसको छोड़ो, ग्रेस डेट के बाद ऐड करने का मैच्योरिटी डेट को छोड़ो, फर्स्ट अप्रैल को भाई एक्चुअल ड्यू डेट पड़ रही थी ना, तो सर हम फर्स्ट अप्रैल से लेके फोर्थ मार्च इसके बीच के पीरियड जो है, इस पीरियड का हम लोग रिबेट निकालेंगे। तो जब अगेन दोबारा वही प्रॉब्लम होगी, जब हम इस पीरियड का रिबेट निकालेंगे तो ये डेज में आने लग जाएगा, आपको जो कैलकुलेशन करनी है वो एग्जैक्ट मंथ में करनी है, एग्जैक्ट राउंड फिगर में मंथ लेके करनी है। तो अगर क्वेश्चन पे आपको फोर्थ मार्च की डेट दे रखी होती कि रिटायरमेंट हो रही है बिल की फोर्थ मार्च को, तो उस केस में फिर आप क्या करते, उस केस में आप लोग जो महीने की कैलकुलेशन करते वो फोर्थ मार्च से लेके फोर्थ अप्रैल की करते, दैट इज अगेन यहां पे भी आप वन मंथ का ही रिबेट लेके चलते। तो ये मैं आपको क्लियर करने के लिए बोल रहा हूं, नहीं तो बाद में आपको डाउट आएगा। तो बिल्स ऑफ एक्सचेंज चैप्टर में जब इस प्रकार की कैलकुलेशन होगी तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, तो आपको हिंट ले लेना है। क्वेश्चन ने क्या बोला, क्वेश्चन ने फर्स्ट मार्च बोल दी डेट रिटायरमेंट की, तो आपको हिंट लेना ले लेना है कि चलो फर्स्ट मार्च बोली है तो फर्स्ट मार्च से लेकर हम फर्स्ट अप्रैल तक का पीरियड लेंगे। अगर क्वेश्चन में वो डेट फोर्थ मार्च दे दे तो अगेन वो आपको हिंट दे रहा है, तो आपको हिंट ले लेना है। फिर आपको ये क्या करना है, फोर्थ मार्च से लेके actual maturity date after grace period के बाद जो पड़ रही है उस पीरियड का आपको कैलकुलेशन करनी है। तो जब आप पढ़ोगे ना डेट्स आपको समझ आ जाएगा। अभी मैं आपको इस क्वेश्चन में तो उसने फर्स्ट मार्च बोला है, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन कराऊंगा उसमें देखना फोर्थ होगी डेट, उसमें फोर्थ की डेट होगी, मैं कराऊंगा अभी, ठीक है। तो अगर ताकि आपके दिमाग में ऐसी कोई कंफ्यूजन ना आए, इसलिए मैं आपको यहाँ पे वक्त देके अभी ये चीज क्लियर कर ले रहा हूं। बाद में जब हम क्वेश्चन करेंगे तो आपके दिमाग में डाउट नहीं आना चाहिए कि सर यहाँ पे हमने इस पीरियड की कैलकुलेशन क्यों करी। ये बेसिकली आपको आशीर्वाद दिया जा रहा है, आपको सिंपल आपके लिए काम आसान करा जा रहा है, है ना। आप अगर डेज में कैलकुलेशन करने लग जाओगे तो आपके लिए काम बढ़ जाएगा, यहाँ आपका काम ईजी हो गया, ठीक है। तो अगर मैं वापस से इस क्वेश्चन में आ जाऊं, इतनी बड़ी चर्चा करने के बाद मैं वापस क्वेश्चन में आना चाहता हूं और मैं आपसे पूछूं बताओ रिबेट कितना निकलेगा, तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर पांच लाख रुपए का बिल था, फॉर्मूला मैंने आपको लिखवाया था, हालांकि फॉर्मूला नहीं भी लिखवाऊं तो आप अपने आप लॉजिकली कॉमन सेंस लगा के निकाल सकते हो। इतने आप लोग होशियार हो चुके हो, बारहवीं पास हो चुके हो, अच्छे अच्छे नंबरों से आप लोगों ने बारहवीं पास की है, आप लोग बहुत होशियार हो चुके हो, तो आपको ये फॉर्मूला रटने की जरूरत है ही नहीं, आप खुद ही निकाल लोगे। तो आप बोलोगे सर बिल था पांच लाख रुपए का, बहुत अच्छी बात है, बारह परसेंट का रिबेट का पर एनम का रेट दे रखा है, ओके। और कितने महीने का मैंने आपको समझा दिया कितने महीने का हम लोग यहाँ पे रिबेट निकालेंगे, एक महीने का रिबेट निकालेंगे। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आई थिंक ये आ जाएगा कितना, फाइव थाउजेंड। तो रिबेट हमारा निकल के आएगा पांच हजार रुपए का।
ठीक है, तो अब मैं जब आपसे जर्नल एंट्री करूं तो आपको ये खिचड़ियां नहीं पकानी एग्जाम में, एग्जाम में प्रॉपर वर्किंग नोट में रिबेट की कैलकुलेशन दिखानी है। और एक और बात, स्टडी मटेरियल के सोल्यूशन में शायद उन्होंने रिबेट की कैलकुलेशन नहीं दिखा रखी, तो आपको भैया ऐसी शॉर्टकट नहीं मारने एग्जाम में। हालांकि आपको लगेगा कि सर हम रिबेट तो कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर लेंगे, हमें तो कैलकुलेटर की सुविधा दे रखी है। यस, कर सकते हो आप कैलकुलेटर में, लेकिन आपको एग्जामिनर को दिखाना है कि you know the concept, आपको चीजें आती है, तो आप वर्किंग में ये कैलकुलेशन करके दिखाओगे रिबेट की। इवन अगर आप बोलो आपको स्टडी मटेरियल के सोल्यूशन में आपको सजेस्टेड आंसर में आईसीआई के कैलकुलेशन पार्ट ना दिखे, पूरे अकाउंट्स में जहां पे भी आपको किसी चीज की कैलकुलेशन करनी है आपको वो कैलकुलेशन दिखानी है। जब हमने कंपनी अकाउंट्स के लेक्चर करे थे तो वहां हम जब कैपिटल रिजर्व की कैलकुलेशन करते थे, वहां पे भी मैंने आपको बोला था कि कैपिटल रिजर्व आप चाहो तो कैलकुलेटर में निकाल सकते हो, लेकिन आपको कैपिटल रिजर्व की कैलकुलेशन दिखानी है, उसके बिना आपका सोल्यूशन अधूरा है। ठीक है, तो मैं नंबर काटता हूं अगर बच्चे टेस्ट में कैलकुलेशन नहीं करके दिखाते जहां उन्हें दिखानी चाहिए, I always deduct the marks. ठीक है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। मेरे जैसे और भी संकी एग्जामिनर हो सकते हैं जो आपका एक्चुअल में पेपर चेक करेंगे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं ये चीज, राइट। चलो जी, <clears throat> तो आ जाओ जी अपनी एंट्री में हम वापस आ जाते हैं। फर्स्ट मार्च 2020 को बिल रिटायर हो रहा है, तो एंट्री बहुत सिंपल है, हम ड्रॉई की बुक्स में एंट्री कर रहे हैं। तो इसका एक तो बिल्स पेबल की लाइबिलिटी अब खत्म हो रही है क्योंकि बिल, बिल रिटायर हो रहा है, तो कितनी 5 लाख रुपए का बिल था, तो इसकी लाइबिलिटी खत्म होगी, तो हमने बिल्स पेबल को डेबिट कर दिया। कितनी की पेमेंट हुई, मैं बैंक लिख लेता हूं, कितने रुपए की पेमेंट हुई, 5 लाख में से 5,000 रुपए का रिबेट मिल गया, तो एक्चुअल पेमेंट कितने रुपए की हुई, 4,95,000 की हुई, और बचे हुए रिबेट की इनकम हो गई बेसिकली मेरी यानी ड्रॉई की, तो रिबेट वो अपना क्रेडिट कर देगा 5,000 रुपए से। ठीक है, बस इतनी आपकी एंट्री हो गई, and that is the whole question, right. तो ये थी entry in the books of drawee. तो मैंने आपसे बोला ड्रॉई की बुक्स में एंट्री मैंने आपको करवा दी, ड्रॉअर की बुक्स में आपको खुद से एंट्री करनी है। तो I hope आपको समझ आ गया होगी सारी बात जो जो भी मैंने आपको बताई इस कॉन्सेप्ट के अंदर। एक क्वेश्चन मैं आपको और कराता हूं। अब आप लोग अपने स्टडी मटेरियल में खोलना illustration number 6, illustration number 6, page number मैं बता देता हूं 6.14, 6.14। Illustration 6 एक बार पढ़ना मेरे साथ साथ। On 1st of January 2020, Vilas draws a bill of exchange for rupees 10,000 for payment after 3 months on Eknath. Eknath accepts the, uh, accepts to this bill of exchange. तो पहली बात पार्टी आइडेंटिफाई करो। अब तो आप लोग इसमें होशियार हो ही गए होगे। विलास कौन हो गया भाई? विलास ने बिल बनाया तो वो ड्रॉर हो गया। एकनाथ कौन हो गया? एकनाथ ने बिल एक्सेप्ट किया तो वो ड्रॉई हो गया। सिंपल।
अच्छा, बिल कितने महीने का है? तीन महीने का बिल है, तो बिल का टर्म भी आपको दे दिया। फिर कहता है आप देखना, अब क्वेश्चन में गौर करना, बिल देखो ड्रॉ कब हुआ था, फर्स्ट जनवरी 2020 को। अब देखो आगे क्या कह रहा है, on fourth March 2020 Eknath retires the bill of exchange at a discount of 12% per annum. Discount मतलब रिबेट की बात हो रही है। तो सेम चार मार्च को आपके क्या हो रहा है, बिल रिटायर हो रहा है और आपको रिबेट का रेट दे दिया। You are asked to show the journal entries in the books of Vilas. तो आपको विलास के बुक्स में एंट्री करनी है, दैट इज ड्रॉअर के बुक्स में एंट्री करनी है, ड्रॉअर के बुक्स में एंट्री करनी है। तो पहले तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो Illustration 6 है और 5 है वो सेम है, डिट्टो सेम Illustration है, Illustration ऑफ 5 और 6। बस इसमें इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्वेश्चन को अलग-अलग Illustration में तोड़ दिया। Illustration 5 में वो एकनाथ की यानी ड्रॉई की बुक्स में एंट्री मांग रहा है और Illustration 6 में वो, आ, किसके बुक्स में एंट्री मांग रहा है, विलास के एंट्री में, के बुक्स में एंट्री मांग रहा है, दैट इज ड्रॉर के बुक्स में एंट्री मांग रहा है। तो इस क्वेश्चन में हम लोग बारी बारी कर रहे हैं। पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको ड्रॉ की बुक्स में एंट्री करवा दी, तो पहली बार मैं इस क्वेश्चन में इसलिए ड्रॉ की बुक्स में एंट्री करा रहा हूं। दैट मीन्स ये आपका, अ, Illustration 5 होमवर्क हो गया। तो साथ साथ आप अपने इसको मार्क कर लेना, ये आपको सेल्फ करना है, ठीक है। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, बस यहाँ पे ड्रॉ की बुक्स में एंट्री करनी है। चलो अच्छा, दूसरी बात देखना जो मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में पॉइंट आउट की थी, समझाई थी। इस क्वेश्चन में देखना कौन सी डेट को बिल रिटायर हो रहा है, फोर्थ मार्च को। अब देख रहे हो फोर्थ मार्च को बिल रिटायर हो रहा है, यानी आपको हिंट मिल गया। फर्स्ट जनवरी 2020 को बिल ड्रॉ हुआ, तीन महीने का बिल था। तो पहले बताओ इसकी ड्यू डेट कितनी निकलेगी। तो जब मैं फर्स्ट जनवरी में तीन महीने ऐड कर दूंगा तो ये आ जाएगा कितना, फर्स्ट अप्रैल 2020, है ना। और अब के मैं इसमें क्या करूंगा, तीन दिन का ग्रेस पीरियड ऐड कर दूंगा, तो मेरी एक्चुअल ड्यू डेट आएगी फोर्थ अप्रैल 2020। और बिल रिटायर हो रहा है फोर्थ मार्च को, तो मैं फोर्थ मार्च से लेके फोर्थ अप्रैल के बीच का पीरियड कंसिडर करूंगा ताकि मेरी कैलकुलेशन एग्जैक्ट महीने में आए, ठीक है। तो यानी यहां पे भी पहली बात सेम वन मंथ का रिबेट कैलकुलेट होगा। ये चीज मैं ऑलरेडी लास्ट क्वेश्चन में आपको बता चुका था, वहीं पे क्लियर कर चुका था, तो आप यहां पे देख सकते हो सेम चीज यहां पे हो रही है। इसके अलावा तो भाई क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। <clears throat> चलो कर ही लेते हैं इसको। Illustration 6 जल्दी जल्दी कर लेते हैं इसको। <clears throat> Illustration 6 कर रहे हैं हम लोग, और फर्स्ट जनवरी 2020 को पहली एंट्री होगी। तो हम कर रहे हैं किसके बुक्स में एंट्री, ये भी लिख देते हैं, ड्रॉअर की बुक्स में एंट्री कर रहे हैं, in the books of <clears throat> Vilas, ठीक है। ये हम ड्रॉअर की बुक्स में एंट्री कर रहे हैं।
चलो जी, अब ड्रॉर के लिए क्या है, जब वो बिल ड्रॉ कर रहा है तो उसके बिल रिसीवेबल है, तो B R account debit to Eknath account. तो जल्दी जल्दी कर लेते हैं। कितने रुपए का बिल है? दस हजार रुपए का बिल है। और आपके कौन से डेट को बिल रिटायर हो रहा है? फोर्थ मार्च को रिटायर हो रहा है। तो क्या एंट्री करेगा भाई? अब ड्रॉर की बुक्स में एंट्री कर रहे हैं। <clears throat> तो देखो भाई, उसको कैश में या जो भी है बैंक में पैसा मिल जाएगा, अभी कैलकुलेशन कर लेंगे। कुछ उसको रिबेट अलाउ करना पड़ रहा है, उसके लिए खर्चा है, तो रिबेट को डेबिट कर देंगे। और एक बी आर बिल रिसीवेबल जो एसेट क्रिएट किया था वो खत्म हो रहा है क्योंकि उसके अगेंस्ट पेमेंट मिल जा रही है, तो टेन थाउजेंड से वो मेरी, आ, मेरा बिल रिसीवेबल खत्म हो जाएगा। और जल्दी से अगर मैं आपसे बोलूं कि फटाफट से मुझे बताओ रिबेट कैसे निकालेंगे इसमें, तो वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका। तो रिबेट कितने रुपए का आएगा? अगेन यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने सोल्यूशन में कैलकुलेशन नहीं दिखा रखी, हालाँकि उन्होंने नरेशन में जरूर लिख दिया है बट प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं दिखाई, बट आप लोग दिखा देना कैलकुलेशन। तो टेन थाउजेंड रुपीज का बिल है, कितने रुपए का, कितने परसेंट का रेट बता रखा है, वही बारह परसेंट। और यहाँ पे भी सेम एक महीने का हम लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो this will come out to be rupees hundred. That means दस हजार रुपए में से सौ रुपए का रिबेट अलाउ हो रहा है और बचे हुए नौ हजार नौ सौ रुपए कैश में मिल रहे हैं। खत्म। This is the whole concept of, uh, retirement of bill. तो मैं उम्मीद करता हूं इन दो क्वेश्चंस के साथ आपको रिटायरमेंट का कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। अब आपका रिन्यूअल और रिटायरमेंट दोनों का कॉन्सेप्ट खत्म हो। एक मैं आपको स्टडी मटेरियल का अच्छा सवाल कराना चाहता हूं, तो हम लोग उसकी ओर बढ़ते हैं। चलिए अब आप लोग मेरे साथ करना illustration number four. Illustration number four, page number है सिक्स पॉइंट वन थ्री। इसको आप लोग मार्क कर लो इंपॉर्टेंट, इसको मार्क कर लो इंपॉर्टेंट। पढ़ना कहता है journalise the following transactions in K Katrak's books. Journalise the following transaction in K Katrak's books. Basically हम कौन है? के कटरक है। के कटरक, पता नहीं मैं नाम सही प्रोनाउंस कर रहा हूं कि नहीं, बट जो भी है, तो हम लोग एक के कटरक और हमें अपनी बुक्स में एंट्री करनी है। <clears throat> तो एक एक करके पढ़ेंगे और उसकी हम लोग साथ साथ एंट्री बनाते हुए चलेंगे। यहीं पे फोर चार पार्ट दे रखे हैं, चार अलग अलग आपको कहानियां दे रखी हैं, तो चारों अपने आप में सेपरेट है। मतलब ये पूरी कहानी चारों पार्ट्स में, ऐसे नहीं कि एक कहानी है, चारों अलग अलग पार्ट्स है, हमें अलग अलग से डील करना है। तो फर्स्ट पार्ट में बोलता है, ध्यान से पढ़ना, यहाँ पे ना सारे इस क्वेश्चन में लैंग्वेज का खेल है, इसलिए मैंने आपको इंपॉर्टेंट मार्क करवाया। कह रहा है Katrak's acceptance to Basu for rupees twenty five hundred discharged by a cash payment of rupees one thousand and a new bill for the balance plus rupees fifty for interest.
समझो बात को, हम लोग कौन है, मैं दोबारा बोल रहा हूं, हम लोग है के कटरक। तो कटरक्स एक्सेप्टेंस मतलब हमारी एक्सेप्टेंस, तो हमारी एक्सेप्टेंस का मतलब क्या हुआ, कटरक्स एक्सेप्टेंस टू बासु। तो पहले इसको समझो, हमारी एक्सेप्ट, तो बिल एक्सेप्ट कौन करता है, बिल एक्सेप्ट करता है ड्रॉई, बिल एक्सेप्ट करता है ड्रॉई। तो कटरक ने अगर कोई एक्सेप्ट किया है बिल तो, तो दैट इज कटरक के लिए हो गया ये बिल्स पेबल, क्योंकि हमने बेसिकली बिल एक्सेप्ट किया, हमने बिल एक्सेप्ट किया यानी कि हम बन गए ड्रॉई, और टू बासु लिखा है तो बासु होगा हमारा ड्रॉर, ठीक है। तो कटरक्स एक्सेप्टेंस टू बासु का मतलब क्या हुआ कि हमारे कोई बिल पेबल की बात हो रही है जो हमने बेसिकली एक्सेप्ट किया था, और बिल ड्रॉ किसने किया हुआ, हुआ था, बासु ने करा हुआ था। फिर कहता है for 2500 discharge by cash payment of rupees 1000 and a new bill for the balance plus rupees 50 interest. तो बेसिकली यहां पे आपका रिन्यूअल की बात कर रहा है वो, <clears throat> रिन्यूअल ऑफ बिल की बात कर रहा है वो आपसे, ठीक है। और जो ये cash payment of rupees 1000 बोल रखा है, ये आप समझ लो ये हो गया आपका पार्ट पेमेंट, ये बोल रहा है आपको पार्ट पेमेंट के बाद, ठीक है। तो पूरा क्वेश्चन जो है ये लैंग्वेज का खेल है। तो अगर मैं आपसे इसकी एंट्री पूछूं कैसे बनेगी, तो क्या आप ये बना सकते हो इसकी एंट्री? एक मिनट देना, इधर इसकी एंट्री बनाते हैं फटाफट से। तो हम कर रहे हैं एंट्री, बार बार कह रहा हूं in the books of Katrak's. अच्छा, अब यहां पे जो सोल्यूशन में उन्होंने एंट्री दे रखी है ना, उसमें उन्होंने एक एंट्री बना के क्लब करके दे रखी है, बट मैंने आपको सिखाई थी अलग अलग एंट्रीज, तो मैं आपको पहले अलग अलग एंट्रीज करके दिखाऊंगा और फिर हम उसको मर्ज करके देख लेंगे क्या हमारी एंट्री बुक से मैच कर रही है कि नहीं, ठीक है। तो मैं अभी आपसे फर्स्ट पार्ट की बात कर रहा हूं। तो हमारा बिल्स पेबल खत्म हो रहा है, हमारा एक बिल पेबल खत्म हो रहा है। एक मिनट, इसको इधर ही करते हैं। तो हमारा एक बिल पेबल खत्म हो रहा है, तो एंट्री होगी बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट। कितने रुपए का बिल खत्म हो रहा है, 2500 रुपीज का, है ना। तो जब हमने रिन्यूअल का कॉन्सेप्ट करा था, हम कर रहे हैं entry in the books of drawee, यहां पे हम ड्रॉई की बात कर रहे हैं, यहां पे हम लोग कौन है, ड्रॉई है। तो ड्रॉई के लिए क्या होता है, जब बिल रिन्यू होता है तो हम लोग पुराने बिल को कैंसिल करते हैं, जो जिसकी जो एंट्री होती है वो डिसऑनर के जैसे होती है। तो एंट्री क्या हो जाएगी मेरी, bills payable account debit 2500 to हमारा जो भी ड्रॉर है, तो ड्रॉर कौन था, Basu, to to Basu's account, to Basu's account 2500। तो सबसे पहले हम लोग पुराने बिल को कैंसिल करते हैं, तो इसको मैं ए लिख देता हूं। फिर हम लोग क्या करते हैं, फिर हम लोग इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। तो यहां पे इंटरेस्ट उसने डायरेक्टली निकाल के बोल रखा है, तो हमारे लिए इंटरेस्ट खर्चा होता है, ड्रॉई के लिए खर्चा होता है। तो interest account debit to entry क्या होती है, बासूस अकाउंट, है ना। Interest account debit to drawers account होती है, तो एंट्री बन जाएगी interest account debit to Basu's account. कितने रुपए का इंटरेस्ट उसने बोल रखा है क्वेश्चन में, 50 रुपए का।
राइट। फिर अगला हमने क्या बोला था, हम लोग पार्ट पेमेंट की एंट्री करते हैं। तो यहाँ पे कितने रुपए की पार्ट पेमेंट हो रही है, हजार रुपए की, हजार रुपए की पार्ट पेमेंट हो रही है, तो उसकी एंट्री क्या हो जाएगी, Basu's account debit to bank account. तो ये पार्ट पेमेंट की एंट्री हो गई हजार रुपए। और फिर बैलेंस अमाउंट के लिए नया बिल ड्रॉ हो रहा है, तो नए बिल ड्रॉ करने की एंट्री हो जाएगी Basu's account debit to bills payable account, to bills payable account. और कितने रुपए का बिल ड्रॉ हो रहा है, अगर मैं आपसे पूछूँ कितने रुपए का बिल ड्रॉ हो रहा है, तो <clears throat> ओरिजिनल बिल था पच्चीस सौ रुपए का, इसमें पचास रुपए का इंटरेस्ट और ऐड हो गया, लेकिन हजार रुपए की पार्ट पेमेंट हो गई। तो कितने रुपए का बिल ड्रॉ हो रहा होगा, नया बिल ये ड्रॉ हो रहा होगा पंद्रह सौ पचास का, पंद्रह सौ पचास का। दिस इज द एंट्री, मतलब मैंने आपको कॉन्सेप्ट में जैसे एंट्री सिखाई थी उस हिसाब से हमारी ये एंट्रीज बनेगी। अगर मैं आपसे बोलूं अब चारों एंट्रीज को क्लब कर सकते हो क्या, तो बिल्कुल कर सकते हो। अब देखो कैसे क्लब करोगे, आपको थोड़ा सा समझदारी से करना है काम, थोड़ा सा समझदारी से करना है। पहले तो बासु के अकाउंट को देखो, बासु का अकाउंट, हाँ देखो बासु का अकाउंट क्रेडिट कितने रुपए से हो रहा है, पच्चीस सौ रुपए प्लस पचास रुपए, है ना, यानी पच्चीस सौ पचास रुपए से क्रेडिट हो रहा है और पच्चीस सौ पचास से डेबिट भी हो रहा है। देखो हजार रुपए यहां डेबिट हो रहा है, पंद्रह सौ पचास यहां डेबिट हो रहा है, तो पच्चीस सौ पचास से क्रेडिट भी हो रहा है डेबिट भी हो रहा है, तो हमारा बासु का एज इट इज नलीफाई हो जाएगा। तो बासु को मैं पूरा काट देता हूं बस। अब बासु को आपने काट दिया, अब आपकी एंट्री देखो क्लब होके बन जाएगी। तो अगर मैं आपसे बोलूं क्लब करके एंट्री क्या बन रही है, तो देखो बिल्स पेबल डेबिट हो रहा है, चारों एंट्री को क्लब करो, बिल्स पेबल डेबिट हो रहा है पच्चीस सौ से, और देखो इंटरेस्ट डेबिट हो रहा है पचास से, और देखो बैंक क्रेडिट हो रहा है, ये मैंने क्या एक लाख क्यों लिख दिया, हजार था यहां पे, बैंक क्रेडिट हो रहा है हजार से, और नया बिल ड्रॉ हो रहा है पंद्रह सौ पचास का, तो बिल, बिल पेबल क्रेडिट हो रहा है पंद्रह सौ पचास से टू बिल पेबल।
पंद्रह सौ पचास। अब आप ये मत बोलना सर बिल पेबल या डेबिट भी हो रहा है क्रेडिट भी हो रहा है तो इसको क्यों नहीं हम सेट ऑफ कर रहे हैं आपस में, क्योंकि दोनों अलग अलग बिल है, हमें दिखाना है। ये वाला पुराना ओरिजिनल बिल है जो कैंसिल हो रहा है, इसको अलग से दिखाना है, और ये नया बिल है 1550 का, इसको हमको अलग से दिखाना है, इसलिए इसको हम लोग सेट ऑफ नहीं करेंगे। ठीक है, तो जब चारों एंट्री का मैंने मर्ज कर दिया तो उसमें बेसिकली हुआ क्या, बासु के अकाउंट को हमने नलीफाई कर दिया, डेबिट क्रेडिट सेम अमाउंट से हो रहा था तो, और फिर हमने एक क्लब करके एक सिंगल एंट्री बना दी। अब आप अपने सोल्यूशन में देखना, देखो यही एंट्री आ रही होगी, देखना। तो बिल्स पेबल देखो ढाई हजार से डेबिट हो रहा है, इंटरेस्ट पचास से डेबिट हो रहा है, हजार रुपए कैश में जा रहे हैं, हमने उसको बस बैंक में लिखा था, और पंद्रह सौ पचास रुपए का नया बिल आ रहा है। तो डिट्टो हमारी यही एंट्री बन के आ गई। ठीक है, तो आई होप ये वाला पार्ट आपको समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट पार्ट पढ़ते क्या कह रहा है, सेकेंड पार्ट कहता है G Gupta's acceptance for rupees four thousand which was endorsed by by Katrak to M Mehta was dishonoured. तो पहले इतनी लाइन पढ़ के पार्टीज आइडेंटिफाई करो। तो जी गुप्ता किसी और की एक्सेप्टेंस थी हमारी तरफ, है ना, हमारी तरफ। तो यहाँ पे हम लोग हो गए बेसिकली ड्रॉअर, क्योंकि किसी दूसरे व्यक्ति ने हमारी तरफ कोई एक्सेप्टेंस दी थी, तो ये हम बन गए ड्रॉअर, और हमारे पास पड़ा है यानी बिल्स रिसीवेबल बी आर। आगे कहते हैं which was endorsed by Katrak to M Mehta. तो जो हमारे पास बिल रिसीवेबल पड़ा हुआ था इसको हमने आगे इंडोर्स कर दिया था। किसको इंडोर्स कर दिया था? एम मेहता को। तो पार्टीज मेरी कौन कौन हो गई, हम हो गए ड्रॉर, हम के कटरक हैं, तो हम ड्रॉर हो गए, जी गुप्ता हो गया ड्रॉई, और क्योंकि हमने बिल इंडोर्स भी करा है तो हम अब इंडोर्सर भी बन गए और एम मेहता हमारा इंडोर्सी बन गया। ठीक है, तो first you have to identify the party. तो हम ड्रॉर हैं और हमारा एक इंडोर्स्ड बिल है। अब ये कह रहे हैं दिस बिल वॉज डिसऑनर्ड, यानी जो बिल हमने इंडोर्स किया ये डिसऑनर हो गया। Mehta paid rupees twenty noting charges, Mehta paid rupees twenty noting charges, तो इस पे नोटिंग चार्जेस पे करे बीस रुपए के इंडोर्सी ने। तो एंट्री क्या होती है भाई, एंट्री मुझे बताओ, सबसे पहले मुझे एंट्री बताओ। जब बिल डिसऑनर होता है, जो इंडोर्स हुआ हुआ था तो उसकी क्या एंट्री मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताई थी। एंट्री होती थी drawee account debit to endorsee account और अमाउंट आता था इंक्लूडिंग नोटिंग चार्जेस। तो यहाँ पे हमारा ड्रॉई कौन है, जी गुप्ता है। तो जी गुप्ता अकाउंट डेबिट और इंडोर्सी कौन है, एम मेहता। और अमाउंट कितने रुपए का आएगा, इंक्लूडिंग नोटिंग चार्जेस।
इंक्लूडिंग नोटिंग चार्जेस। तो चार हजार रुपए का बिल था प्लस बीस रुपए का नोटिंग चार्ज है, तो चार हजार बीस रुपए से ये अमाउंट आ जाएगा। अच्छा, कहानी आगे खत्म नहीं हुई, एक छोटी सी बात उसने और भी बोली हुई थी। साथ ही साथ उसने बोला था कि जो बिल था ये विड्रॉ हो गया अगेंस्ट चेक। इसका मतलब क्या है, बेसिकली सिंपल भाषा में बोलूं तो ये बेसिकली, बेसिकली कह रहा है कि भाई जो चार हजार बीस रुपए की मेरी लाइबिलिटी वापस आ गई एम मेहता की तरफ, ये हमने चेक में सेटल कर दी। तो बेसिकली हमने, हम अच्छे बच्चे हैं, हमने एम मेहता को जो हमें पे करना था अमाउंट ड्यू जो भी था, इसको चेक के द्वारा हमने पे कर दिया। तो इसकी अलग से एक एंट्री हो जाएगी, M Mehta account debit to bank account four thousand twenty, four thousand twenty. तो दिस वाज द क्वेश्चन। तो देखो ये हमारी एंट्री हो गई सही किताब से मैच। थर्ड में बढ़ते हैं। थर्ड में कहता है the Dalal, the Dalal retires a bill for rupees two thousand drawn on him by Katrak for rupees ten discount. Parties identify करो। दी दलाल ने बिल रिटायर किया जो कटरक यानी हमने ड्रॉ किया था, तो यहां पे भी हम कौन हो गए, हम हो गए ड्रॉर और दी दलाल हो गया ड्रॉई, और यहां पे हम ड्रॉर हो गए, इसका मतलब हमारे लिए है बिल्स रिसीवेबल, बिल्स रिसीवेबल, और ये रिटायर हो रहा है और दस रुपए का जो डिस्काउंट है बेसिकली आपको रिबेट निकाल के दे दिया गया है। तो बताओ भाई क्या एंट्री होगी? ये तो अभी अभी कॉन्सेप्ट हमने कवर करा Retirement of Bill का, तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी? क्या एंट्री हमने सीखी थी? हम लोग ड्रॉर है, है ना, हमारी बिल रिसीवेबल है, तो बेसिकली हमें कैश में बैंक में जो भी है पैसा आया, बैंक अकाउंट डेबिट, कितना पैसा आया होगा? बिल दो हजार रुपए का था लेकिन दस रुपए का रिबेट अलाउ करा हुआ है, तो यानी उन्नीस सौ नब्बे रुपए में आया होगा। बचे हुए दस रुपए हमने रिबेट अलाउ कर दिए, खर्चा कर दिया एक दस रुपए का, और बिल्स रिसीवेबल जो हमारे पास एक खड़ा हुआ था दो हजार रुपए का, वो अब हम लोग खत्म कर देंगे, तो दो हजार रुपए से मेरा बिल्स रिसीवेबल क्रेडिट हो जाएगा। और बस इतनी सी एंट्री आपको इसमें बननी थी। तो देखो एक बार क्या हमारी एंट्री ठीक बनी, ये देखो, बस उसमें उन्होंने यहाँ डिस्काउंट अकाउंट लिखा हुआ है, आप लोग डिस्काउंट अकाउंट की जगह रिबेट अकाउंट लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। ये भी खत्म हो गया, तो तीन पार्ट्स हमारे खत्म हो गए। अब फोर्थ पार्ट पढ़ना, फोर्थ पार्ट आप स्टार मार्क कर देना, फोर्थ पार्ट में आप लोग स्टार मार्क कर देना, अच्छा है। तो थर्ड हो गया और फोर्थ कर रहे हैं हम लोग। कहता है Katrak's acceptance to Patel for rupees five thousand discharged by Patel. तो पहले करेक्शन कर लो भाई, पूरा पढ़ने से पहले मैं करेक्शन करा लूं। तो ये पूरा एक सेंटेंस है और बाय के आगे जो पटेल और फुल स्टॉप लिखा हुआ है ना, इसको आप लोग काट देना, इसको आप काट देना और फिर आप एक बार दोबारा से पढ़ना पूरे सेंटेंस को, तो अब आपको ये सेंटेंस समझ आ जाएगा। ठीक है, तो जितना मैंने कलर कर दिया इतना पूरा पार्ट आप भी काट देना, अपने किताब है तो किताब में काट देना, और अगर आप मतलब अगर आप लोग, अ, अ, क्या कहते हैं सॉफ्ट कॉपी में लेके पढ़ रहे हो तो आप अपने रजिस्टर्स में कहीं पे नोट डाउन कर देना इस करेक्शन को, इसको ठीक कर देना, नहीं तो बाद में पढ़ते हो ना इस पार्ट पे बच्चों के नहीं तो डाउट्स बहुत आते हैं, इसलिए मैं करा रहा हूं। अब पढ़ना वापस से सेंटेंस को, अब समझ आएगा क्या लिखा हुआ है। Katrak's acceptance to Patel for rupees five thousand. Katrak, हमारी कोई एक्सेप्टेंस थी पटेल की तरफ, यानी हमारा कोई बिल पेबल था पांच हजार रुपए का। Discharged by Modi's acceptance to Katrak for a similar amount. कैसे हमने डिस्चार्ज किया? ये हमारा बिल पेबल था, हमारी लाइबिलिटी थी, तो liability we have to discharge, pay करनी होती है। तो ये हमने पे कैसे करी? ये हमने कैश में पे नहीं करी, ये हमने कैश में नहीं पे करी, हमने कैसे पे करी? हमारे पास एक मोदी का दूसरे व्यक्ति का एक्सेप्टेंस पड़ा था, यानी एक बीआर पड़ा था, एक बिल रिसीवेबल, रिसीवेबल पड़ा था फॉर अ सिमिलर अमाउंट, यानी बिल पेबल भी पांच हजार रुपए का है और बिल रिसीवेबल भी पांच हजार रुपए का। इसका मतलब हमने क्या किया, हमारे पास पांच हजार रुपए का बिल रिसीवेबल पड़ा हुआ था, हमने ये लिया और कटरक को दे दिया। हमने बोला देखो कटरक भाई, मेरे पास ये पांच हजार रुपए का बिल रिसीवेबल है, आप एक काम करो, जो आपका बिल पेबल है उसको हटा दो, उसको सेटल कर दो, खत्म कर दो, और बदले में कैश की जगह आप मुझसे ये पांच हजार रुपए का बिल रिसीवेबल ले लो और मेरी लाइबिलिटी को खत्म करो। अब मोदी जो है, मोदी जिससे मुझे बिल रिसीवेबल के अगेंस्ट पांच हजार रुपए लेने थे, अब वो मोदी क्या करेगा, हमें पांच हजार रुपए देने की जगह आ, पटेल को पांच हजार रुपए दे जाएगा, दे देगा, और इस प्रकार से मेरी लाइबिलिटी खत्म हो जाएगी। This is the part. तो पहले तो I believe आप इसकी कहानी का मतलब समझ हो गए होंगे। ये करेक्शन करने के बाद अब आपको एक कहानी समझ भी आ गई होगी। तो ये कर लिया, अब बताओ क्या एंट्री इसकी होगी। थोड़ा सा काइंड ऑफ एक यूनिक पॉइंट है, इसलिए मैंने आपको इस पर स्टार भी मार्क करवा दिया। तो थोड़ा सा यूनिक पॉइंट है, वैसे बहुत सिंपल एंट्री बनेगी, अब खुद सोचना। <clears throat> बिल्स पेबल की मेरी पांच हजार की लाइबिलिटी खड़ी थी, तो अब जब मैं इसको सेटल कर रहा हूं तो ये मेरी खत्म हो गई, तो बिल्स पेबल को मैं खत्म कर दूंगा, बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट पांच हजार रुपए। और ये मैंने सेटल कैसे करी, अगर मैं इसको देखो कैश में सेटल करता, नॉर्मली मैंने आपको कैश की एंट्री सिखाई थी, जब हम बिल्स पेबल की लाइबिलिटी कैश में पे कर देते हैं तो हम यहां पे लिखते हैं टू कैश या टू बैंक जो भी है, लेकिन ये इसमें हम लोग कैश नहीं दे रहे, इसमें हम कैश की जगह एक दूसरा एसेट दे रहे हैं। कौन सा एसेट दे रहे हैं, एक दूसरा बीआर दे रहे हैं, तो इसकी जगह हम लोग बिल्स रिसीवेबल को लिख देंगे <coughs> पांच हजार।
बस सब खत्म, इतनी सी एंट्री है। तो ये करना था आपको इसमें। तो ये क्वेश्चन अच्छा इस पॉइंट से था, इसमें कोई टेक्निकल पॉइंट सच नहीं था, पूरा लैंग्वेज का इंटरप्रिटेशन था, आपको लैंग्वेज पढ़नी थी। हर पार्ट में उन्होंने एक सेंटेंस बना के दे रखा था और पूरी सेंटेंस के वर्ड्स को ध्यान में पढ़ के आपको कहानी को समझना था। उस हिसाब से एक अच्छा सवाल था। और इसमें क्या हुआ, हमारे मोटे मोटे सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज हो गए, Retirement का कॉन्सेप्ट रिवाइज हो गया, रिन्यूअल का कॉन्सेप्ट रिवाइज हो गया, और साथ ही साथ डिसऑनर, अगर इंडोर्स्ड बिल डिसऑनर होता है तो उसमें हम क्या करते हैं, वो भी आपका रिवाइज हो गया। तो अच्छा क्वेश्चन था, आई बिलीव आपने मेरे साथ साथ ये सॉल्व किया होगा और अब आपको ये सवाल क्लियर हो गया होगा। फटाफट से अब हम क्या करते हैं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं। अब आप लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की हेडिंग डालना, Insolvency of Drawee, Insolvency of Drawee, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो इस पर आप लोग इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, <clears throat> इंपॉर्टेंट। चलिए, तो पहले इसमें नोटिंग करवा देता हूं और फिर इसको डिस्कस कर लेंगे जल्दी से। चलिए <clears throat> तो इसमें लिखना आप लोग फर्स्ट एरो डाल के, <clears throat> when a person is unable to pay his or her liabilities, that is debts, <clears throat> he or she is declared as insolvent by a court. Full stop. When <clears throat> Drawee becomes insolvent, then entry for dishonor of bill is passed in the books of drawer and drawee. Next arrow में लिख-, लिखना, where any amount, where any amount is recovered from the estate of the drawee, then following entries are passed, are passed. तो पहले बता, बात करते हैं in the books of drawer, in the books of drawer. Drawer क्या एंट्री पास कर, पास करता है? कैश या bank account debit, bad debts account debit to drawee's account, to drawee's account. Cash bank account के आगे लिखना अमाउंट रिकवर्ड, बैड डेट्स में लिखना अमाउंट नॉट रिकवर्ड और ड्रॉइज में लिखना balance receivable. Similarly in the books of drawee, drawee अपनी बुक्स में क्या एंट्री करता है? <clears throat> तो इसमें लिखना drawers account debit to cash a bank account to deficiency account, to deficiency account. इसमें भी सेम वे में लिखना balance payable, total balance payable भी लिख सकते हो। कैश बैंक में लिखना, लिखना अमाउंट पेड, डेफिशिएंसी में लिखना अमाउंट अनपेड। That's it.
ये हो गया आपका कॉन्सेप्ट, ठीक है। देखो इंसॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है, आई बिलीव आप लोगों को मोटा मोटा पता ही होगा इंसॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है। जब भी कोई व्यक्ति, जब भी कोई व्यक्ति अपनी उधारी, अपनी डेट्स, अपनी लाइबिलिटीज पे करने के सक्षम नहीं रह जाता, एबल नहीं रह जाता, तो कोर्ट के पास वो जाके एज अ इंसॉल्वेंट डिक्लेयर होने के लिए अप्लाई कर देता है एंड कोरिस्पॉन्डिंगली कोर्ट सेटिस्फाई होने के बाद उसको फिर इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर देती है, ठीक है। तो इंसॉल्वेंसी का मतलब क्या है, जब किसी भी व्यक्ति की ऐसी पोजीशन आ जाती है जब वो अपनी लाइबिलिटीज या डेट्स पे नहीं कर सकता। अच्छा, अब यहाँ पे हम किसकी इंसॉल्वेंसी की बात कर रहे हैं, हम यहाँ ड्रॉई की इंसॉल्वेंसी की बात कर रहे हैं। सर हम ड्रॉर की इंसॉल्वेंसी की बात क्यों नहीं कर रहे, आपने सिर्फ ड्रॉई की क्यों लिखी चीज? आप खुद सोचो, इंसॉल्वेंसी वाला पार्ट किसके लिए एप्लीकेबल होगा जो हम पढ़ रहे हैं उसमें पे किसको करना है, लाइबिलिटी किसकी है, क्या ड्रॉर की लाइबिलिटी होती है कि ड्रॉई की लाइबिलिटी होती है? सर लाइबिलिटी ड्रॉई की होती है, ड्रॉई अपनी बुक्स में बिल्स पेबल रिकॉर्ड करता है, है ना। इसलिए हम लोग इंसॉल्वेंसी की किसकी बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली, यहाँ पे ड्रॉई की बात कर रहे हैं, क्योंकि ड्रॉई की ही लाइबिलिटी है जिसको मतलब बेसिकली बिल्स पेबल पे करना होता है। मैंने बोला जब ड्रॉई इंसॉल्वेंट हो जाता है तो सबसे पहले हमें डिसऑनर की एंट्री पास करनी होती है दोनों की बुक्स में, ड्रॉअर के बुक्स में भी और ड्रॉई की बुक्स में भी, ठीक है। अब डिसऑनर की क्या एंट्री होती है डिटेल में लास्ट लेक्चर में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लिख चुके हैं, तो इसलिए दोबारा से उसको यहाँ पे चर्चा नहीं कर रहा, ठीक है। लेकिन याद रखना डिसऑनर की एंट्री हमें कब कब पास करनी होती है, जब डिसऑनर हो जाता है बिल एक्चुअली में तब पास करनी होती है। फिर हमने रिन्यूअल ऑफ बिल का कॉन्सेप्ट पढ़ा, वहाँ पे जब पुराना बिल कैंसिल होता था तो हम डिसऑनर की एंट्री पास करते थे। और थर्ड केस अब यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं इंसॉल्वेंसी के केस में डिसऑनर की एंट्री पास करनी होती है। तो पहले सबसे पहले आपको क्या करना होता है, इंसॉल्वेंसी की एंट्री पास करनी होती है। अब आगे देखो क्या लिखा है नेक्स्ट पॉइंट में, where any amount is recovered from the assets from the estate of the drawee then following entries is pass. तो देखो क्या होता है प्रैक्टिकली, जब कोई व्यक्ति इंसॉल्वेंट हो जाता है तो एक ऑफिशियल रिसीवर अपॉइंट किया जाता है कोर्ट द्वारा, जो बेसिकली जो व्यक्ति इंसॉल्वेंट हुआ है, इंसॉल्वेंट व्यक्ति के एसेट्स को ऑक्शन करके बेच के पैसे रियलाइज करता है और फिर प्रोपोर्शनेटली प्रोराटा बेसिस में जो जो भी उधारियाँ होती है उनको वो प्रोपोर्शनेटली पे करता है। ऑब्वियसली पूरा तो पे नहीं कर सकता, पूरा तो पे कर, अगर पूरा पे कर सकता होता तो भाई वो इंसॉल्वेंट होता ही नहीं। तो ऑब्वियसली कुछ पार्शियल पेमेंट बेसिकली करी जाती है, सारी लाइबिलिटीज जो भी उधारी वाले लोग होते हैं, जो भी लाइबिलिटीज जिनकी तरफ ड्यू होती है, उनको प्रोराटा या प्रोपोर्शनेट बेसिस में कुछ कुछ पैसा पे कर दिया जाता है from the amount realise from the sale of assets. इसी को हम बोलते हैं एस्टेट ऑफ ड्रॉइंग, इसको, इसी को हम बोलते हैं एस्टेट ऑफ ड्रॉइंग। तो अगर ड्रॉअर को ड्रॉई से उसके एस्टेट से कुछ पार्शियल पैसा रिकवर करना होता है या रिकवर हो जाता है तो हमें क्या क्या एंट्री करनी होती है। तो अगर मैं ड्रॉअर की बात करूँ in the books of drawer, तो ड्रॉअर के लिए क्या है, उसको कुछ पैसा रियलाइज हो रहा है। एग्जाम्पल के लिए या समझाने के लिए मैं ऐसी एग्जाम्पल ले लेता हूं। सपोज टोटल ड्रॉअर से पैसे मिलने थे सौ रुपए, लेकिन उसके एस्टेट से हमें सिर्फ 60% पैसा मिला। 60% पैसा का मतलब क्या हुआ? 100 रुपए में से सिर्फ हमें 60 रुपीस मिले। तो अब एंट्री क्या होगी? अब लॉजिकली एंट्री बात कर रहे हैं, एंट्री फिर लॉजिकली बनाने की कोशिश करेंगे। कैश या बैंक अकाउंट डेबिट करना होता है। कैश या बैंक में कितना अमाउंट डेबिट करेगा ड्रॉअर? जितना पैसा उसको रिसीव हुआ। तो कितना पैसा उसको मिला? 60 रुपए, 60 रुपीज ही मिला उसको, तो कैश बैंक में डेबिट कर देगा 60 रुपीज से। जो पैसा नहीं मिल पाया वो ड्रॉअर के लिए क्या है? वो अब बैड डेट हो गया। बैड डेट यही तो होता है भाई। बैड डेट का मतलब क्या होता है? जब कोई उधारी अब मिलेगी नहीं हमको तो उसी को हम लोग बैड डेट बोलते हैं। तो जब 40 रुपए, 100 में से 60 मिल गए तो 40 रुपए नहीं मिले तो वो 40 रुपए का हमारा बैड डेट हो गया। और ड्रॉई के अकाउंट को हम लोग पूरे 100 रुपए से क्रेडिट कर देंगे। अब आप पूछोगे सर यहाँ पे ड्रॉई के अकाउंट को क्यों क्रेडिट कर रहे हो, बिल्स रिसीवेबल को क्यों क्रेडिट नहीं कर रहे? उसका आंसर क्या है? सिंपल आंसर है, हम पहले डिसऑनर की एंट्री पास कर चुके, हम डिसऑनर की एंट्री पास कर चुके। तो जब हम डिसऑनर की एंट्री पास करते हैं, ड्रॉअर क्या करता है, अपनी बुक्स में ड्रॉई को डेबिट कर देता है। तो ड्रॉई के नाम से डेटर को वापस लाके खड़ा कर देता है। तो उसके बाद जब ये एंट्री पास कर रहे हैं तो इसलिए हम लोग ड्रॉई को क्रेडिट कर, कर रहे हैं, क्योंकि डिसऑनर जब हमने किया था तो ड्रॉई, ड्रॉई के अकाउंट को ड्रॉअर ने अपने बुक्स में डेबिट कर दिया होगा, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पे ड्रॉई को क्रेडिट कर रहे हैं, तो 100 रुपए से मेरा ड्रॉई क्रेडिट हो जाएगा। <clears throat> अब ड्रॉई के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना, ड्रॉई क्या करेगा? ड्रॉई अपनी बुक्स में 100 रुपए से पहले ड्रॉअर को डेबिट करेगा। अगेन ड्रॉअर को क्यों डेबिट कर रहा है? क्योंकि ड्रॉई ने भी अपनी डिसऑनर की एंट्री जब पास करी होगी तो अपने बुक्स में डिसऑनर की एंट्री के टाइम उसने ड्रॉअर को क्रेडिट कर दिया होगा। तो अब जब ये अमाउंट हमें रिसीव हो रहा है तो ड्रॉअर को हम पूरे अमाउंट से 100 रुपए से डेबिट कर देंगे। बेसिकली अब हम लाइबिलिटी को वापस से खत्म कर रहे हैं। पे कितना कर रहा है वो 100 रुपए में से? एक्चुअली में 60 रुपए सिर्फ, 60 रुपीज सिर्फ पे कर रहा है। और जो 40 रुपए वो पे नहीं कर पा रहा, जो 40 रुपीज अब पे नहीं हो रहे, उसको हम एक अकाउंट में डाल देते हैं, अकाउंट में क्रेडिट करते हैं, जिसको हम बोलते हैं डेफिशिएंसी अकाउंट, जिसको हम डेफिशिएंसी अकाउंट बोलते हैं। तो जो अमाउंट अनपेड है, जो अमाउंट पे नहीं हो पा रहा, वो चला जाता है deficiency account in the books of drawee, ठीक है। लेकिन ड्रॉअर की बुक्स में जो पैसा पे नहीं हो, रिसीव नहीं हो पा रहा, वो डेबिट करते हैं हम बैड डेट्स अकाउंट में। यहां से आपका ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन बन सकता है। एक मिनट देना, मैं बना, बना के आपको बताता हूं। <clears throat> Amount not received by drawer on insolvency of drawee is debited to in, uh, to deficiency account, true या फॉल्स? इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि ड्रॉअर डेफिशिएंसी अकाउंट में नहीं खोलता, वो बैड डेट में डेबिट करता है उसको, डेफिशिएंसी अकाउंट ड्रॉई खोलता है और जो अमाउंट वो पे नहीं कर पाता वो डेफिशिएंसी अकाउंट में क्रेडिट करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से अंदर से एक ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन मे भी बनाया जा सकता है। अभी समझाते समझाते दिमाग में आया तो मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो this is the concept of insolvency. तो हम एक काम करते हैं, आपका एक एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं आपके स्टडी मटेरियल का, which is based on this concept. चलिए, अब आप लोग खोलना अपने स्टडी मटेरियल का Illustration number 7, Illustration number 7, और इसको मार्क करना इंपॉर्टेंट। अच्छा इलस्ट्रेशन है, एज इट इज आपके एग्जाम में 10 मार्क्स में सवाल आ सकता है ये वाला, ठीक है, तो ध्यान से करना। क्या कहता है question, Mister David draws two bills of exchange on 1 January 2020 for rupees 6000 and rupees 10,000। तो 1 जनवरी को दो बिल्स ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ करे मिस्टर डेविड ने। तो मिस्टर डेविड ने ड्रॉ करे मतलब डेविड कौन बन गया, ड्रॉअर बन गया। डेविड कौन बन गया, ड्रॉअर बन गया। तो पार्टीज भी साथ साथ आइडेंटिफाई करना। और कितने बिल्स ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ करे, 6000 का, 10,000 के दो ड्रॉ करे। तो बेसिकली मिस्टर डेविड के लिए बी आर हो गया, तो ये मैं बोल देता हूँ बी आर वन और ये मैं बोल देता हूँ B R two. The bills of exchange for rupees 6,000 is for 2 months and, uh, while the bill of exchange for 10,000 is for 3 months. तो बेसिकली बी आर वन की उसने टर्म बता दी कितनी है, 2 मंथ्स, और बी आर टू की उसने बता दी 3 months. These bills are accepted by Mister Thomas. तो मिस्टर थॉमस ने एक्सेप्ट कर दिया, दैट मीन मिस्टर थॉमस क्या बन गया हमारा, ड्रॉई बन गया। मिस्टर थॉमस ड्रॉई बन गया। अब आगे पढ़ो क्या कह रहा है। On 4th March 2020, on 4th March 2020, Mister Thomas requests Mister David to renew the first bill with interest at the rate of 18% per annum for a period of 2 months. तो जो पहला बिल ड्रॉ किया गया था, कितने रुपए का बिल था, 6000 रुपए का। तो जो पहला बिल ड्रॉ किया था उसको मिस्टर थॉमस ने रिक्वेस्ट करके रिन्यू करवा दिया, <clears throat> बेसिकली एक्सटेंड करवा दिया 2 महीने से। तो पहले बिल में आपका रिन्यूअल ऑफ बिल का कॉन्सेप्ट लग गया। Mister David agrees to this proposal. अच्छा, इंटरेस्ट रेट भी उसने बता दिया 18% पर एनम, 18% पर एनम। तो सारी जो भी कैलकुलेशंस वगैरह हम कर लेंगे अभी। आगे कहता है on 20th March 2020 Mister Thomas retires the acceptance for rupees 10,000, uh, the interest rebate that is discount being 100 rupees. तो जो दूसरा बिल था बी आर टू दस हजार रुपए का, ये क्या कर दिया मिस्टर थॉमस ने, रिटायर करा दिया। और इसमें अच्छी बात क्या है, Retirement पे जो भी रिबेट है उसने वो आपको ऑलरेडी कैलकुलेट करके दे दी 100 रुपए की, तो वहाँ आपको दिमाग मारने की जरूरत नहीं है। अब देखो आगे क्या कह रहा है, before the due date of the renewed bill. Renewed bill का मतलब जो थर्ड बिल था, जो रिन्यूअल के बाद हमने जो नया बिल ड्रॉ किया था, बेसिकली मैं उसको बी आर थ्री बोल देता हूँ, रिन्यूड बिल को हम लोग बी आर थ्री बोल देते हैं। तो जो रिन्यूड बिल था, तो before the due date of the renewed bill Mister Thomas becomes insolvent. Mister Thomas insolvent हो गया, यानी हमारा ड्रॉई इंसॉल्वेंट हो गया। एंड ओनली 50 पैसे इन अ रुपी, ओनली 50 पैसे in a rupee could be recovered from his estate. 50 पैसे इन अ रुपी का मतलब क्या हुआ, हर एक रुपए के बदले हमको 50 पैसा ही मिला।
हर एक रुपए के बदले पचास पैसा रिकवर हो पाया। तो इसका मतलब क्या हुआ, इन अदर वर्ड्स सिर्फ फिफ्टी परसेंट पैसा रिकवर हुआ, है ना। एक रुपए के बदले अगर मैं बोल रहा हूं पचास पैसा मिल रहा है, दैट मीन सिर्फ आधा पैसा मिल रहा है। आपको पता ही होगा एक रुपए में हंड्रेड पैसे होता है, होप आपको ये पता होगा। हालांकि आप लोगों ने मेरे ख्याल से पैसे में कभी डीलिंग करी नहीं होगी, बट आपको ये पता होगा एक रुपए में हंड्रेड पैसा होता है, है ना। तो अगर मैं बोल रहा हूं एक रुपए में फिफ्टी पैसा मिल रहा है, दैट मीन्स हर एक रुपए के बदले पॉइंट फाइव रुपीज मिल रहा है। मैं ये भी कह सकता हूं पॉइंट फाइव रुपीज मिल रहा है। तो रेशियो कितनी निकल के आ गई, फिफ्टी परसेंट की निकल के आ गई। You are, uh, you are to give the journal entries in the books of mister David. तो हमें मिस्टर डेविड की बुक्स में यानी ड्रॉर के बुक्स में एंट्री करनी है। चलिए, अच्छा सवाल है, वेरी गुड क्वेश्चन। तो अब आप लोग अपना इलस्ट्रेशन, अपना क्वेश्चन को अपने पास देखते रहना, मैं यहां पे स्क्रीन पे सॉल्व कर रहा हूं। चलिए, तो हमें करनी है entry in the books of mister David, journal entry. तो बहुत ध्यान ध्यान से करना है, स्टेप बाय स्टेप, जैसे जैसे कहानी में चीजें हो रही हैं वैसे वैसे हमें चीजें करनी है। <clears throat> तो फर्स्ट जनवरी 2020 को सबसे पहले बिल ड्रॉ हुआ, तो फर्स्ट जनवरी 2020 को हम लोग एंट्री कर देते हैं। दो बिल ड्रॉ हुए तो बी आर वन कह देता हूं एक, बी आर वन और बी आर टू। तो B R one account debit, B R two account debit to mister Thomas account. तो कितने कितने रुपए का बिल ड्रॉ हुआ? पहला बिल छह हजार का था, दूसरा बिल दस हजार का था और टोटल हो गया सिक्सटीन थाउजेंड। पहली एंट्री हमारी ये हो गई। अब आगे क्या हुआ कहानी में, <clears throat> ऑन फोर्थ मार्च, ठीक है, बिल एक्सेप्ट हो गया, सब हो गया, तो उसकी एंट्री हमने कर दी। फिर फोर्थ मार्च को पहला बिल का रिन्यूअल की बात हुई, तो आ जाते हैं फोर्थ मार्च को। फोर्थ मार्च को तो जब बिल रिन्यू होता है तो हमने क्या सीखा है, सबसे पहले हमें पुराने बिल को कैंसिल करना होता है। कैंसिलेशन की एंट्री क्या हो जाएगी, mister Thomas account debit, basically जो डिसऑनर में एंट्री करते हो वही एंट्री हो जाएगी। और पहले बिल की बात हो रही है तो बी आर वन, ये बिल था छह हजार रुपए का। इस पे हमें अब इंटरेस्ट चार्ज करना है अठारह परसेंट के हिसाब से। पार्ट पेमेंट की क्वेश्चन ने कोई बात नहीं करी तो उसको छोड़ दो, बट इंटरेस्ट की बात कर रहा है वो, तो इंटरेस्ट हम चार्ज कर देंगे, इंटरेस्ट हम चार्ज कर देंगे। अब हम ड्रॉअर की बुक्स में एंट्री कर रहे हैं तो रिन्यूअल पे जो इंटरेस्ट की बात होती है वो ड्रॉअर के लिए क्या होती है, वो इनकम होता है, वो ड्रॉअर के लिए इनकम होती है। तो एंट्री क्या बनाई थी हमने, क्या लिखी थी, मिस्टर थॉमस यानी drawee's account debit to interest account.
ठीक है, और कैलकुलेशन कितनी होगी अब देखना, बहुत सिंपल है। छह हजार रुपए का बिल है, कोई पार्ट पेमेंट नहीं हो रही, यानी पूरे का पूरे छह हजार रुपए पे इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। अठारह परसेंट का उसने रेट बता रखा है, और कितने महीने का कैलकुलेट होगा, क्लियरली क्वेश्चन ने बोला है दो महीने का एक्सटेंशन मांगा उसने, for a period of two month, two months का एक्सटेंशन उसने मांगा। तो कितने पीरियड का एक्सटेंशन मांगा, दो महीने का, तो हम इंटरेस्ट दो महीने का चार्ज करेंगे। बस इसको सॉल्व कर देना, तो ये कितना आएगा, छह हजार का तीन परसेंट एक सौ अस्सी रुपए ही आ रहा है बेसिकली। ठीक है, और फिर सेम डेट पे फाइनली हम लोग पार्ट पेमेंट को छोड़ दो, तो पार्ट पेमेंट है नहीं तो उसकी जरूरत नहीं, बट नया बिल जो ड्रॉ हो जाएगा फॉर द बैलेंस अमाउंट, तो कितना आएगा वो, उसको हम बोल देते बी आर थ्री। तो ये जो नया बिल है वो ड्रॉ हो गया B R three account debit to mister Thomas account. और कितने रुपए का बिल है, छह हजार रुपए का तो ओरिजिनल बिल ही था, प्लस वन एटी रुपीज का इंटरेस्ट भी आ गया, तो सिक्स वन एट जीरो का नया बिल आ गया, सिक्स वन एट जीरो। ठीक है, अब स्टडी मटेरियल के सॉल्यूशन में उन्होंने कंबाइन करके एंट्री बता रखी है, तो मैंने आपको पिछले एक और Illustration में जैसे मैंने आपको कंबाइन करके सिखाया था कि कैसे आप कंबाइन करके एंट्री कर सकते हो, तो आप भी कंबाइंड वे में एंट्री बना के कर सकते हो, नहीं तो आप ऐसे अलग-अलग तोड़-तोड़ के भी कर सकते हो, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। चलिए, अब ये बात कहानी <clears throat> खत्म हो गई। अब आगे बात करते हैं, सेकंड बिल की बात हो रही है। बीस मार्च को सेकंड बिल जो दस हजार रुपए का था वो रिटायर हो गया और उसमें सौ रुपए का उसने रिबेट बता दिया। तो ये तो बहुत सिंपल है, ट्वेंटियथ मार्च को इसकी हम एंट्री कर देंगे, तो क्या एंट्री हो जाएगी, बैंक अकाउंट डेबिट, ड्रॉर है तो ड्रॉर रिबेट देगा तो उसके लिए खर्चा है, तो रिबेट अकाउंट डेबिट, और सेकंड बिल मेरा खत्म हो गया। सेकंड बिल कितने रुपए का था, दस हजार रुपए का था, सौ रुपए का रिबेट दिया गया, क्लियरली क्वेश्चन ने बोल रखा है, यानी हमें बचे हुए नौ हजार नौ सौ रुपए मिले होंगे। खत्म। तो Retirement वाला तो इसमें कोई भी पॉइंट खास नहीं था, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड था, बच्चों वाला पॉइंट निकला। अब देखो आगे उसने क्वेश्चन में क्या बोला है, मैं एक बार आपके पास क्वेश्चन वापस से खोल लेता हूं। अब यहां पे देखो उसने क्वेश्चन ने क्या बोला, देखो हमने यहां तक तो एंट्री कर, कर, सारी कर ली, इतना पार्ट हमारा खत्म हो गया। अब लास्ट सिर्फ इंसॉल्वेंसी वाला पार्ट रह गया। तो क्वेश्चन ने देखो अब यहां पे क्लियर, मैं क्यों आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, क्वेश्चन ने क्लियरली बोला है before the due date of renewed bill, before the due date of renewed bill. तो पहले मुझे बताओ रिन्यूड बिल की ड्यू डेट क्या आएगी, ऐसी आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं रफ में। बी आर थ्री की ड्यू डेट कितनी निकलेगी, ये दो महीने का था बिल, दो महीने की एक्सटेंशन हुई थी, और कौन सी डेट को ड्रॉ हुआ था ये बिल, फोर्थ मार्च को। किधर गया, ये रहा, फोर्थ मार्च को बिल ड्रॉ हुआ था सिक्स वन एट जीरो का। तो इसकी ड्यू डेट क्या आएगी, फोर्थ मार्च, इसमें दो महीना ऐड करो प्लस तीन दिन का ग्रेस पीरियड ऐड करो, तो ये मेरे ख्याल से आएगा सेवेंथ मई 2020। अब वो कह रहा है कि जो थर्ड बिल का की ड्यू डेट आने से पहले जो मिस्टर थॉमस है वो इंसॉल्वेंट हो गया, है ना। उसने एग्जैक्ट डेट तो नहीं बताई इंसॉल्वेंसी की, बस उसने बोल दिया before the due date of the जो रिन्यूड बिल। तो यानी सेवेंथ मई की जो रिन्यूड बिल की ड्यू डेट आ रही थी, इससे पहले ही मिस्टर थॉमस इंसॉल्वेंट हो गया। अब स्टडी मटेरियल में जो उन्होंने एंट्री पास कर रखी है, एंट्रीज तो हम बना लेंगे अभी, बहुत सिंपल है, लेकिन जो उन्होंने एंट्रीज पास कर रखी है आप देखना, वो उन्होंने सेवेंथ मई की आईसीआई ने बेसिकली क्या अजम्पशन ले ली, उसने इंसॉल्वेंसी की जो डेट ले ली वो उसने सेवेंथ मई ही ले ली, यानी रिन्यूड बिल की जो एग्जैक्ट ड्यू डेट आई वो ही ले ली। ये अजम्पशन मेरे ख्याल से गलत है। मेरे से आप पूछोगे तो ये अजम्पशन गलत है। अजम्पशन हम तब लेते हैं, ऐसी अजम्पशन हम जब लेते, हम लेते हैं जो क्वेश्चन की लैंग्वेज से, क्वेश्चन की कहानी से मेल खाती हो। ऐसे नहीं हम कोई भी अजम्पशन ले सकते। अब यहाँ पे जब क्वेश्चन ने क्लियरली ही बोल दिया, बिफोर वर्ड यूज कर लिया कि रिन्यूड बिल के ड्यू डेट से पहले ही इंसॉल्वेंट हो गया मिस्टर थॉमस, तो how can we assume the insolvency date to be seventh May? तो मेरे हिसाब से पहली बात, ये जो डेट उन्होंने सेवेंथ मई की अज्यूम करके ले ली, मेरे हिसाब से दिस इज रॉन्ग। हालाँकि अब आप पूछोगे सर क्या हम डेट लें, क्योंकि इंसॉल्वेंसी की एग्जैक्ट डेट तो बताई नहीं। तो जब इंसॉल्वेंसी की कोई एग्जैक्ट डेट बताई नहीं तो मैं क्या करूँगा, मैं अगर एग्जाम दूँगा तो मैं जर्नल एंट्रीज में इंसॉल्वेंसी की भी कोई भी डेट नहीं डालूँगा और नीचे नोट डाल दूँगा। कैसे डालूँगा वो मैं आपको लिखवा दूँगा, बट मैं आईसीआई के अजम्पशन से एग्री नहीं करता। ठीक है, तो ये सारी चीज मैं आपको लिखवा दूँगा यहाँ पे। तो पहले हम एक काम करते हैं, पहले हम एंट्री बना लेते हैं, पहले हम लोग एंट्री खत्म कर देते हैं और फिर हम इस बात को लिख लेंगे। तो पहली बात, मैं डेट नहीं डाल रहा अब इंसॉल्वेंसी की, रीजन मैं आपको बता चुका। एंट्री क्या होगी, ड्रॉअर की बुक्स में हम एंट्री कर रहे हैं, तो एंट्री क्या होती है, बैंक अकाउंट डेबिट, जितना पैसा मिल जाता है इंसॉल्वेंसी पे। अच्छा नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ ये तो मैं पहले क्या होगा, पहले जो जो रिन्यूड बिल है हमने क्या सीखा, उसकी हमें डिसऑनर की एंट्री करनी होती है। तो पहले हम लोग डिसऑनर की एंट्री कर लेते हैं। तो क्या एंट्री हो जाएगी, mister Thomas account debit to B R three. तो जो रिन्यूड या थर्ड बिल जो था उस बिल की ड्यू डेट से पहले क्योंकि इंसॉल्वेंसी हो गई तो हमें थर्ड बिल को बेसिकली क्या करना है, खत्म कर देना है, डिसऑनर कर देना है। और कितने रुपए का बिल था, छह हजार एक सौ अस्सी रुपए का बिल था।
छह हजार एक सौ अस्सी रुपए का बिल था। तो यानी कि अब ये एंट्री करती मेरी पोजीशन क्या हो गई, अब मुझे, मैंने ये दिखा दिया अपने बुक्स में कि भाई मुझे छह हजार एक सौ अस्सी रुपए मिस्टर थॉमस से मिलने हैं, लेकिन क्या ये छह हजार, छह हजार एक सौ अस्सी रुपए पूरे मुझे मिल रहे हैं थॉमस से? The answer is no. Question ने बोला हर एक रुपए के बदले पचास पैसे मिल रहा है, यानी फिफ्टी परसेंट पैसा ही रिसीव हो रहा है। तो अब उस बात के लिए हम एक अलग एंट्री पास कर देंगे। अब क्या एंट्री पास करेंगे, bank account debit, bad debts account debit to mister Thomas account. तो मिस्टर थॉमस का अकाउंट तो पूरा छह हजार एक सौ अस्सी रुपए से क्रेडिट होगा, लेकिन मिल कितना पैसा रहा है हमें, सिर्फ छह हजार एक सौ अस्सी रुपए का सिर्फ फिफ्टी परसेंट मिल रहा है। तो ये फिफ्टी परसेंट इसका आ कितना रहा है, थ्री जीरो नाइन जीरो आ रहा है शायद, और बचे हुए थ्री जीरो नाइन जीरो मेरे बैड डेट्स हो गए जो मुझे रिसीव नहीं हुए। ठीक है, तो ये तो मेरी एंट्री खत्म हो गई। ज्ञान के लिए, आपकी ज्ञान के लिए, क्योंकि हम ये कर रहे हैं पहली बार, ज्ञान के लिए हम इसकी एंट्री, ज्ञान के लिए हम in the books of Thomas क्या एंट्री करेंगे, सिर्फ इंसॉल्वेंसी की बात कर रहा हूं, बाकी सारी तो एंट्रीज आपको पता है, हम लोग डिस्कस कर ही चुके, लेकिन इंसॉल्वेंसी वाला पार्ट हमारा नया है। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि मिस्टर थॉमस क्या क्या एंट्री करेगा, अ, इंसॉल्वेंट होने पे, तो वो क्या एंट्री करेगा, तो पहले तो डिसऑनर की एंट्री उसको भी करनी होती है, तो डिसऑनर की एंट्री उसके लिए क्या हो जाएगी, वो बोलेगा भाई bills payable account debit, mister Thomas के लिए तो बिल्स पेबल होगा, bills payable account debit to drawers account. तो यहाँ पे ड्रॉअर कौन है, मिस्टर डेविड, द्रविड़ लिख रहा हूं मैं, बताओ मिस्टर डेविड कितने रुपए का बिल था, छह हजार एक सौ अस्सी का, छह हजार एक सौ अस्सी का, ठीक है। और फिर जब वो फिफ्टी परसेंट पैसा दे पा रहा है अपने स्टेट में से, तो उसकी अलग एंट्री कर देगा। तो क्या एंट्री करेगा, अब वो वापस से मिस्टर डेविड को उड़ा देगा अपनी बुक से, डेबिट कर देगा छह हजार एक सौ अस्सी से, और दे कितना रहा है वो, सिर्फ दे रहा है वो सिर्फ कितना, थ्री जीरो नाइन जीरो, और जो वो नहीं दे रहा उसको वो डेफिशिएंसी में डाल देगा, जो पैसा वो नहीं दे पा रहा वो उसको डेफिशिएंसी में क्रेडिट कर देगा, डेफिशिएंसी अकाउंट थ्री जीरो नाइन जीरो। ठीक है, ये खाली ज्ञान के लिए डाल, अब, अब एंट्री लिखवाई मैंने आपको, करवाई, डिस्कस करी, क्वेश्चन ने आपसे नहीं मांगा था, राइट। तो ये तो मेरे इंसॉल्वेंसी वाला पार्ट खत्म हो गया। और जो मैंने आपके साथ नोट डिस्कस किया वो मैं आपको नोट लिखवा देता हूं कि मैं कैसे नोट लिखूंगा एग्जाम में। Note, since, since Exact date of insolvency is not given in question, we have ignored the dates, ignored the dates in the relevant entries. ठीक है, तो एग्जाम में इतना नोट लिखूंगा और आप लोगों की सुविधा के लिए मैं लिखवा देता हूं कि बाद में आपके डाउट ना आए। ट्यूटोरियल नोट, ट्यूटोरियल नोट मतलब जहां पे मैं स्पेसिफिकली एज अ ट्यूटर आपको नोट दे रहा हूं। क्या मैं बोल रहा हूं? ICAI assumption, ICAI assumption that insolvency is occurring, is occurring on due date of renewed bill, that is on, हमने क्या बोला था, 7th May 2020 is not valid, is not valid since question clearly states that Mr. Thomas became insolvent, became insolvent before the due date of renewed bill. ठीक है, और बिफोर वर्ड को मैं गोला मार देता हूं क्योंकि ये कीवर्ड है जिसकी वजह से मैं कंक्लूड कर रहा हूं कि भाई आईसीआई का अजम्पशन इनवैलिड है। ठीक है, फिर भी एग्जाम में आपका मन करे, आपको डेट बिना डेट डाले मन ना करे एंट्री रखने का, तो आप सेवेंथ में डाल के अपनी अजम्पशन कोट करके आ सकते हो। हालांकि टेक्निकली मेरे हिसाब से वो अजम्पशन गलत है। ठीक है, तो this finishes the concept of insolvency. तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले कॉन्सेप्ट की ओर। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की आप लोग हेडिंग डालना Accommodation Bill. Accommodation Bill, इसको मार्क करना वेरी इंपॉर्टेंट।
Very important, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए पहले मैं आपको Accommodation Bill का मीनिंग लिखवा देता हूं और फिर समझाता हूं। इसमें ज्यादा लिखने का काम है नहीं, क्योंकि एक ऐसा क्वेश्चन, ऐसा एक टॉपिक है, ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें बहुत लिख के कुछ फायदा नहीं है। ये practical example, practical case scenario से ही समझ आ सकता है। ठीक है, तो इस कॉन्सेप्ट को हम लोग मोस्टली अपने स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन से समझेंगे। फिर भी मैं आपको Accommodation Bill का मीनिंग समझा देता हूं क्या होता है। तो पहले आप लोग मीनिंग लिखना है इसमें, इसमें लिखना आप बस when, when bill of exchange, when bill of exchange is used as a short term financing tool instead of for a trade transaction, trade transaction के ब्रैकेट में लिख लेना sale purchase, it is known as accommodation bill. Accommodation bill. चलिए ये हो गया आपका कॉन्सेप्ट। <clears throat> तो अभी तक हमने जितना भी पढ़ा बिल ऑफ एक्सचेंज, उसमें आपने नोटिस किया होगा कोई ना कोई ट्रेड ट्रांजैक्शन होती थी, उसके against bill of exchange issue होता था, है ना, कोई क्रेडिट सेल, क्रेडिट परचेज जो भी है। तो वो तो आपके नॉर्मल बिल्स ऑफ एक्सचेंज होते हैं जो ट्रेड ट्रांजैक्शन के लिए यूज होते हैं। पर कभी-कभी जो बिल ऑफ एक्सचेंज है ये ट्रेड ट्रांजैक्शन के लिए ना होके कोई शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग टूल के लिए यूज हो सकते हैं, शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग पर्पस के लिए यूज हो सकते हैं। तो उस केस में हम बोल देते हैं Accommodation Bill. तो when bill of exchange is used as a short term financing tool instead of a trade transaction, instead of a trade transaction, it is known as accommodation bill. क्या मतलब हुआ इसका, एग्जाम्पल से समझना है इसको, एक एग्जाम्पल से समझना। सपोज दो दोस्त हैं, राम और श्याम, राम और श्याम। अब सपोज राम और श्याम को दोनों को फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड की रिक्वायरमेंट होती है। राम को भी पचास हजार रुपए चाहिए, श्याम को भी पचास हजार रुपए चाहिए, है ना। लेकिन अभी दोनों में से किसी के पास भी पैसे नहीं है। तो ये क्या करते हैं, देखो अभी क्या कारनामा करते हैं, ये क्या कारनामा करते हैं, मैं अभी इसको मिटा देता हूं।
राम क्या करता है, राम एक बिल ड्रॉ करता है एक लाख रुपए का। राम एक बिल ड्रॉ करता है एक लाख रुपए का और ये श्याम को पकड़ा देता है और श्याम इसको एक्सेप्ट कर देता है, श्याम इसको एक्सेप्ट कर लेता है, है ना। तो यानी राम के लिए क्या, अब क्या बन गया, मोमेंट ये बिल जब श्याम ने एक्सेप्ट कर लिया तो राम के लिए बन गया बिल्स रिसीवेबल और श्याम के लिए बन गया ये बिल्स पेबल। ठीक है, श्याम बन गया ड्रॉई, राम बन गया ड्रॉर, है ना। पहले ये भी लिख देता हूं, श्याम बन गया ड्रॉई और राम बन गया ड्रॉ। अब राम इस बिल का होल्डर है, तो अब राम क्या करता है, इस बिल को लेके जाता है बैंक के पास, बिल को लेके जाता है बैंक के पास और इसको जाके डिस्काउंट करा देता है। सपोज ये जो बिल ड्रॉ हुआ था ये हुआ था तीन महीने का, ऐसी मान लो ये थ्री मंथ्स का बिल ड्रॉ हुआ था, है ना। तो ये बिल पेबल होगा तीन महीने बाद, लेकिन राम जाके आज बैंक के पास इसको डिस्काउंट करा देता है और सपोज इस एक लाख के बदले इसको मिलते हैं ninety nine thousand five hundred, ninety nine thousand five hundred मिलते हैं डिस्काउंट कराने के बाद, यानी पांच सौ रुपए, पांच सौ रुपए डिस्काउंटिंग चार्जेस काट देता है बैंक। ठीक है, आई होप आपको कहानी समझ आ रही होगी। अब राम क्या करता है, राम के पास कितने पैसे आ गए आज, ninety nine thousand five hundred rupees, ninety nine thousand five hundred rupees आ गए। तो राम क्या करता है, इस ninety nine thousand five hundred rupees में से आधा अपने पास रख लेता है और आधा जाके श्याम को दे देता है, है ना। फिफ्टी फिफ्टी मान लेते, चलो फिफ्टी परसेंट सपोज वो अपने पास रख लेता है और फिफ्टी परसेंट जाके श्याम को दे देता है। तो कितना आएगा भाई, इसका फिफ्टी परसेंट आएगा forty nine thousand seven fifty. तो forty nine thousand seven fifty rupees Ram अपनी जेब में रख लेता है और बचे हुए forty nine thousand fifty rupees जाके श्याम को दे देता है। अब यहां पे कहानी देखो, क्या राम और श्याम के बीच में कोई सेल परचेज की ट्रांजैक्शन हुई थी? क्या कोई क्रेडिट सेल क्रेडिट परचेज हुआ था? The answer is no. Ram और श्याम तो दोस्त है, दोनों को भी आज पैसों की रिक्वायरमेंट थी। इन्होंने बस क्या किया, इन्होंने बिल ऑफ एक्सचेंज तो ड्रॉ किया, लेकिन कोई ट्रेड ट्रांजैक्शन नहीं के लिए नहीं किया। इन्होंने इस बिल ऑफ एक्सचेंज को ड्रॉ करके बड़ी समझदारी से अपने फाइनेंसिंग का टूल बना दिया, है ना। अब देखो आज ही इनके पास आ गए दोनों के पास पैसे, इसके पास भी फोर्टी नाइन सेवन फिफ्टी आ गए और इसके पास भी फोर्टी नाइन सेवन फिफ्टी आ गए।
अब एक बात सोचना, अब एक बात सोचना, ये जो पांच सौ रुपए का डिस्काउंटिंग चार्जेस हुआ बियर, ये जो पांच सौ रुपए का डिस्काउंटिंग चार्जेस बियर हुआ, क्या ये पूरा का पूरा इसका बोझ राम लेगा या कुछ आपको भी बांटेगा? राम बोलेगा भाई देखो टोटल पैसों में से पचास परसेंट की पार्टी मैंने करी, पचास परसेंट की पार्टी शाम तू कर रहा है, तो ये जो डिस्काउंटिंग चार्जेस का खर्चा है ये भी फिफ्टी फिफ्टी बटेगा, ये भी फिफ्टी फिफ्टी बटेगा। तो यानी कि जो डिस्काउंटिंग चार्जेस बियर करा जा रहा है इसको भी बांटा जाएगा फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है। तो राम का बोझ बनेगा इस, इसमें से टू फिफ्टी का और शाम का बनेगा टू फिफ्टी का। लॉजिकल है भाई, जब एक इस बिल के पैसों से दोनों भी पार्टी कर रहे हैं तो अकेला राम क्यों सारे पार्टी का खर्चा ले, है ना। डिस्काउंटिंग चार्जेस क्या है, पार्टी का खर्चा है, तो अब अकेला राम क्यों पार्टी का खर्चा लेगा? वो बोलेगा भाई देख आधी पार्टी तू कर रहा है, आधी पार्टी मैं कर रहा हूं, तो आधा खर्चा तू लेगा आधा खर्चा मैं लूंगा, तो डिस्काउंटिंग चार्जेस भी फिफ्टी फिफ्टी बढ़ जाएगा। अभी इसका होता कैसे है, क्या क्या होता है, ये क्वेश्चन के हेल्प से समझ आएगा, अभी सिर्फ मैं कहानी समझा रहा हूं। अब सवाल उठा तीन महीने बाद क्या होगा। अब बिल पड़ा है बैंक के पास, अब बिल, बिल बैंक के पास पड़ा है, तीन महीने बाद भाई बिल की पेमेंट भी तो करनी पड़ेगी, बिल की पेमेंट भी तो होगी, तीन महीने बाद बिल ड्यू भी तो हो जाएगा। अब ड्रॉई कौन है, ड्रॉई तो शाम अकेला है, यानी ड्यू डेट आने पे बैंक तो शाम के पास जाएगा पैसे लेने के लिए, पूरे पचास हजार रुपए, पूरे पचास हजार रुपए लेने जाएगा, ठीक है। तो होता क्या है, ड्यू डेट आते ही शाम तो क्योंकि ड्रॉई है वो पूरा का पूरा पैसा पचास हजार रुपए का बैंक को दे देता है और अंदर ही अंदर राम से लेन देन कर लेता है। राम से कहता है भाई देख पचास हजार रुपए पूरे मैंने बैंक को दिए, लेकिन आधा हिस्सेदार तू है क्योंकि हमने आधी आधी पार्टी करी थी, तो पच्चीस हजार रुपए तू मेरे को पकड़ा दे, पच्चीस हजार रुपए तू मुझे पकड़ा दे, ठीक है। तो क्या हुआ, आज हमने बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ करा और उसको यूज किया एज अ फाइनेंसिंग टूल, है ना। हमने बैंक को पे जाके डिस्काउंट कराया, पैसे ले लिए बैंक से और आधे आधे आपस आपस में बांट दिए। और ड्यू डेट आने पे शाम क्योंकि ड्रॉई था उसने बैंक को पूरा बिल का पैसा जाके पे कर दिया और फिर राम के घर जाके उससे आधा पैसा उससे रिकवर कर लिया। इसी को हम बोलते हैं भाई, इसी को हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं Accommodation Bill. क्योंकि इस बिल ऑफ एक्सचेंज से कोई ट्रेड ट्रांजैक्शन नहीं हुई, ये कोई ट्रेड ट्रांजैक्शन के लिए इशू नहीं किया गया था, ये सिर्फ फाइनेंसिंग टूल के लिए इशू किया गया था, इसलिए हम इसको बोल देते हैं Accommodation Bill, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट होता है आपका Accommodation Bill का। बाकी अब हम क्या करेंगे, स्टडी मटेरियल के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उसकी हेल्प से और अच्छे से समझेंगे कि क्या होता है Accommodation Bill और किस प्रकार से मोस्ट इंपॉर्टेंटली हमें अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करनी होती है। मैं आपको बता देता हूं, इसमें मैंने आपको कोई जर्नल एंट्री नहीं लिखवाई क्योंकि इसमें कोई ऐसी जर्नल एंट्री स्पेसिफिक होती नहीं, इसमें हमें सिर्फ लॉजिकली एंट्री पास करनी होती है। सिमिलर एंट्रीज होती है बिल्स ऑफ एक्सचेंज में जो आपने सीखी है, लेकिन उसको हमको थोड़ा सा लॉजिकली कहानी के अकॉर्डिंग पास करनी होती है। वो मैं आपको सिखाता हूं with the help of question. चलिए, आप लोग अपनी स्टडी मटेरियल में खोलिएगा Illustration number 10, Illustration number 10, page number मैं बता देता हूं 6.19, 6.19 पेज नंबर, Illustration नंबर 10, और इसको आप मार्क कर लेना इंपॉर्टेंट, इसको आप मार्क कर लेना इंपॉर्टेंट। चलिए तो क्वेश्चन पढ़ना क्या कहता है, for the mutual accommodation of X and Y on 1 April 2019, X drew a 4 months bill on Y for rupees 4000। तो 1 अप्रैल 2019 को X ने Y के ऊपर 4000 रुपए का एक बिल ड्रॉ करा। <clears throat> Y return the bill after acceptance of the same, तो Y ने इसको एक्सेप्ट कर दिया, तो X बन गया मेरा बिल का ड्रॉअर और Y मेरा बन गया बिल का ड्रॉई। पार्टीज आइडेंटिफाई करते हुए चलना चाहिए हमको हमेशा। फिर कहता है X discounts the bill from his bankers at the rate of 6% per annum, at the rate of 6% per annum, यानी, यानी X ने जो बिल उसके पास आया उसको जाके बैंक के पास डिस्काउंट करा दिया, और डिस्काउंटिंग चार्जेस कितने हैं, 6% पर एनम के। And remits 50% of the proceeds to Y, जितना प्रोसीड्स मिला उसमें से 50% पैसा Y ने, सॉरी X ने Y को रेमिट कर दिया, है ना। तो बिल्कुल जैसे मैंने अभी आपके साथ एग्जांपल डिस्कस किया था वही चीज हो रही है। बैंक के पास जाके बिल डिस्काउंट कराया जा रहा है, जो पैसा उससे मिल जा, मिल रहा है उससे आधा आधा बांट के पार्टी करी जा रही है। On due date X is unable to send the amount due and therefore Y draws a bill for rupees 7000। रुक जाओ, क्या मतलब हुआ? मैंने आपको क्या बताया था, मैंने अपने एग्जांपल में क्या बताया था, ड्यू डेट आने पे ड्रॉई, भाई देख अल्टीमेटली लायबल तो ड्रॉई है बैंक को पैसा देने के लिए। ड्यू डेट पे बैंक ड्रॉई के पास जाएगा, मेरे इस क्वेश्चन में वाई ड्रॉई है तो बैंक वाई के पास पैसा लेने जाएगा पूरा ड्यू डेट पे, है ना। और उसके बाद मैंने आपको बताया था उसके बाद एक्स और वाई ड्रॉ ड्रॉई अपने आपस में लेन देन करके हिस्सा कर लेते हैं। तो अल्टीमेटली होना क्या चाहिए था, कितने रुपए का बिल था, 4000 रुपए का बिल था, 4000 रुपए का बिल था। ड्यू डेट पे 4000 रुपए वाई बैंक को दे देगा क्योंकि वाई तो ड्रॉई है, और इसमें से जो 50% पैसा है यानी 2000 रुपए है वो एक्स से ले लेगा जाके, है ना। यानी ड्यू डेट पे एक्स को, एक्स ने वाई को देने थे 2000 रुपए एक्चुअल स्टोरी के हिसाब से। लेकिन अब हुआ क्या, अब हुआ क्या, ड्यू डेट पे एक्स ने वाई को पैसे नहीं दिए, X is unable to send the amount due. X को जो पैसे देने थे 2000 रुपए वो एक्स ने दिए नहीं, तो बदले में क्या किया फिर वाई ने क्या किया, therefore Y draws the bill for rupees 7000। तो अब वाई ने एक और बिल ड्रॉ, ड्रॉ कर दिया 7000 रुपए का जो एक्स ने एक्सेप्ट कर दिया, यानी दूसरे बिल की कहानी आ गई। पहले बिल में एक्स ड्रॉअर था, वाई ड्रॉई था, अभी जब दूसरा बिल ड्रॉ हुआ वो वाई ने ड्रॉ किया, तो इस बिल में अब वाई ड्रॉअर बन गया और एक्स ड्रॉई बन गया।
ठीक है। अच्छा, Y discounts the bill for rupees 6600 and sends rupees 1300 to X. तो Y ने इस 7000 रुपए के बिल को डिस्काउंट करा दिया 6600 रुपए पे, यानी 400 रुपए का डिस्काउंटिंग चार्जेस हो गया। 7000 का बिल बदले में मिले 6600 बैंक से, तो यानी 400 रुपए का डिस्काउंटिंग चार्जेस हो गया, और उसमें से 1300 रुपए उसने एक्स को रेमिट कर दिए। अब before the bill is due for payment X becomes insolvent, later 25 paisa in a rupee receive from his estate. तो साथ ही साथ देखो Accommodation Bill के साथ साथ इन्होंने इंसॉल्वेंसी का भी फंडा चिपका दिया। उन्होंने बोला बाद में एक्स इंसॉल्वेंट हो गया। अब सेकंड बिल की बात करो तो सेकंड बिल में एक्स ड्रॉई है, है ना, तो अब वो इंसॉल्वेंट हो गया। और सेम बात बोल रही है, बोल रहा है क्वेश्चन कि 25 पैसे मिले, हर रुपए पे, हर रुपए के बदले 25 पैसे यानी 0.25 रुपीस मिले, तो यानी रेशियो आपका हो गया 25% का, यानी सिर्फ 25% पैसा मिला उसके एस्टेट से। Record necessary journal entries in the books of X. X के बुक्स में हमें एंट्रीज पास करनी है। चलो जी, कोशिश करेंगे इस क्वेश्चन को पूरा सिंपल बनाने की। आ जाओ जी, कहानी के साथ साथ चलते हैं और एंट्रीज बनाते हुए चलते हैं, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। चलो, तो सबसे पहले हम एक्स की बात कर रहे हैं सिर्फ। तो एक्स ने क्या किया, फर्स्ट अप्रैल 2019 को बिल ड्रॉ करा किसके ऊपर, वाई के ऊपर। तो एंट्री क्या बन गई मेरी, bills receivable account debit to Y's account. Bill draw करने की एंट्री होती है। अच्छा, एक्स कौन है, इसमें मेरा ड्रॉअर है, इसमें ड्रॉअर है, ठीक है, इस वाले बिल एक्सचेंज बिल के पहले बिल में एक्स ड्रॉअर है, तो टू वाइज अकाउंट कितने रुपए का बिल ड्रॉ किया गया, 4000 रुपए। फिर सेम डेट पे एक्स ने जाके इसको डिस्काउंट करा दिया बैंक के साथ। बैंक के साथ जब डिस्काउंट कराते तो क्या एंट्री होती है, bank account debit, discounting charges account debit to bill receivable account, to bill receivable account. अब इसमें डिस्काउंटिंग चार्जेस कैसे निकालेंगे हम, तो बहुत सिंपल है भाई। देखो कितने रुपए का बिल है, 4000 रुपए का बिल है, रेट कितना उसने बता रखा है, 6% का बता रखा है। अब कितने महीने का डिस्काउंट निकालूँगा, तो जब हम फर्स्ट अप्रैल को आज ही जाके बिल डिस्काउंट करा रहे हैं, लेकिन बिल ड्यू कब होने वाला है, 4 महीने बाद, 4 महीने बाद। तो बेसिकली हम बैंक से जाके 4 महीने पहले ही पैसे ले रहे हैं, तो कितने महीने का डिस्काउंटिंग चार्जेस हम निकाल लेंगे, 4 महीने का। ठीक है, तो I hope ये बात समझ आ गई होगी, क्योंकि बिल 4 महीने बाद ड्यू होने वाला था, लेकिन हम पैसे आज ही ले रहे हैं, तो कितने महीने का इंटरेस्ट बिल, बैंक चार्ज करेगा हमारे से, 4 महीने का इंटरेस्ट चार्ज करेगा। तो ये कितना आ जाएगा, 4000 इंटू छह परसेंट डिवाइड बाय थ्री, तो ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है एटी रुपीज, ये आ रहा है एटी रुपीज।
तो बी आर तो पूरा चार हज़ार से चला गया, एटी रुपीज का डिस्काउंटिंग चार्जेस हो गया और बचे हुए तीन हजार नौ नौ सौ बीस रुपए हमें बैंक से मिल गए। फिर क्वेश्चन ने बोला हमने इसमें से फिफ्टी परसेंट पैसा रेमिट करा किसको, वाई को। फिफ्टी परसेंट पैसा हमने रेमिट करा वाई को, तो वाई इज अकाउंट डेबिट. अब वाई को हम पैसा दे रहे हैं तो उसको हम डेबिट कर देंगे। देखो ऊपर हमने क्रेडिट कर दिया था वाई को, वाई को हमने क्रेडिट कर दिया था, तो बेसिकली हमने वाई के नाम से एक लाइबिलिटी खड़ी कर दी। सर लाइबिलिटी क्यों खड़ी हुई? क्योंकि एक्स और वाई के बीच में कोई सेल परचेज की ट्रांजैक्शन तो हुई नहीं थी, एक्स और वाई के बीच में कोई सेल परचेज की ट्रांजैक्शन हुई नहीं थी, फिर भी वाई ने बैठ के चार हजार रुपए का बिल एक्सेप्ट करा था, तो मेरे लिए एक्स के लिए वाई की तरफ एक लाइबिलिटी हो गई, इसलिए हमने वाई को क्रेडिट करा था। लेकिन अब जब हम फिफ्टी परसेंट पैसा हम उसको वापस रेमिट कर दे रहे हैं तो उतनी मेरी लाइबिलिटी खत्म हो जा रही है। ठीक है, अभी अमाउंट डालूँगा मैं टू बैंक, कितना पैसा हम रेमिट करेंगे, बोला फिफ्टी परसेंट, क्वेश्चन बोल रहा है फिफ्टी परसेंट पैसा रेमिट करेंगे, तो कितना पैसा मिला हमें बैंक से, तीन हजार नौ सौ बीस रुपए, तीन हजार नौ सौ बीस रुपए हमें बैंक से मिला, इसमें से फिफ्टी परसेंट पैसा हम लोग वाई को रेमिट कर रहे हैं, तो ये कितना आ रहा है, ये आएगा वन नाइन सिक्स जीरो, ये आएगा वन नाइन सिक्स जीरो, तो उन्नीस सौ साठ रुपए हम लोग वाई को रेमिट कर रहे हैं। लेकिन आप खुद सोचो, आप खुद सोचो, जब आधा पैसा हम वाई को दे रहे हैं, यानी आधे पैसों की पार्टी वाई कर रहा है, तो अभी मैंने जो पूरा का पूरा अस्सी रुपए का डिस्काउंटिंग चार्जेस का खर्चा अपनी बुक्स में रिकॉर्ड कर दिया है, क्या ये गलत नहीं हो जाएगा एक्स के लिए? एक्स बोलेगा भाई वाई देख तो आधी पार्टी तो तू कर रहा है, तो पूरा का पूरा अस्सी रुपए का खर्चा मैं क्यों बियर करूँ, इसमें से जितनी की पार्टी तू कर रहा है उतनी खर्चा तू बियर कर, है ना। तो फिफ्टी परसेंट पार्टी वो बियर, वो इंजॉय कर रहा है, वाई कर रहा है, तो यानी अस्सी रुपए का फिफ्टी परसेंट का खर्चा वो वाई को दे देगा, तो कितना डिस्काउंटिंग चार्जेस वो अपना कम कर देगा, तो बेसिकली वो अपना खर्चा कम कर देगा, वो अपना खर्चा कम कर देगा। वो बोलेगा देख भाई अस्सी रुपए के मेरे टोटल खर्चा हुआ था डिस्काउंटिंग चार्जेस का, इसमें से फिफ्टी परसेंट बेनिफिट तो वाई ले रहा है, फिफ्टी परसेंट की पार्टी वाई कर रहा है, तो इतने रुपए से वो अपना खर्चा कर, कम कर देगा, और टोटल वो वाई को बोलेगा देख भाई मैं ऐसा मान रहा हूं कि मैंने तेरे को दो हजार रुपए दे दिए, ऑल्दो मैंने एक्चुअली में दिए उन्नीस सौ साठ रुपए, लेकिन ये माना ऐसा जाएगा कि मैंने तुझे टोटल दो हजार रुपए दे दिए, क्योंकि उसमें से चालीस रुपए का तू खर्चा बियर कर रहा है डिस्काउंटिंग चार्जेस का। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अच्छा, अब ड्यू डेट पे आ जाओ। पहले मुझे बताओ इसकी ड्यू डेट कितनी आएगी। तो फर्स्ट अप्रैल का बिल था, फर्स्ट अप्रैल का बिल था और चार महीने का बिल था, है ना। तो फर्स्ट अप्रैल से चार महीने जोड़ लो तो कितना आएगा, फर्स्ट अगस्त आएगा, और प्लस उसमें तीन दिन का ग्रेस पीरियड ऐड कर दो तो ये आएगा फोर्थ अगस्त टू थाउजेंड कितना है, टू थाउजेंड नाइनटीन। तो ड्यू डेट आ गई मेरी फर्स्ट बिल की। अब क्वेश्चन ने बोला ड्यू डेट आने पे एक्स को आधा पैसा वाई को रेमिट करना चाहिए था, बट उसने वो फेल कर दिया, उसने नहीं किया। अब यहाँ पे डाउट क्या आ जाता है बच्चों का, बच्चे कहते हैं कि सर क्योंकि एक्स ने वाई को रेमिट करने में फेल करा, यानी कुछ पेमेंट का डिफॉल्ट हुआ है, तो बच्चे आँख बंद करके बोल देते हैं भाई पेमेंट का डिफॉल्ट हुआ है ना, तो भैया ये हो गया बिल डिसऑनर, जो ये बीआर था ये डिसऑनर हो गया, आप डिसऑनर की एंट्री पास करो। अब लेकिन आप याद करना, जब मैंने आपको लास्ट लेक्चर में डिसऑनर का कॉन्सेप्ट लिखवाया था, वहाँ मैंने आपको बड़े बड़े अक्षरों में क्या लिखवाया था, डिसऑनर ऑफ बिल कब होता है, जब ड्रॉई डिफॉल्ट करता है पे करने में बिल, खाली जब ड्रॉई डिफॉल्ट करता है पे करने में तभी डिसऑनर होता है बिल। अब मेरे इस बिल में एक्स और वाई में से ड्रॉई कौन था, ड्रॉई तो वाई था, है ना। फेलियर किसका हुआ पे करने का, एक्स का फेलियर हुआ, वाई ने थोड़ी कोई फेल करा, वाई ने थोड़ी कोई डिफॉल्ट करा, वाई ने तो अपना बराबर एक्स, अपना बैंक को जाके पैसा दे दिया होगा। तो यहाँ पे डिफॉल्ट क्योंकि एक्स का हो रहा है तो आप ये नहीं कह सकते बिल डिसऑनर हो रहा है, क्योंकि ड्रॉई की साइड से कोई भी डिफॉल्ट नहीं है, ठीक है। इसलिए मैंने आपको वहाँ पे भी बोला था कि ये चीज मैं इसलिए लिखवा रहा हूँ, जब, अ, Accommodation Bill के हम क्वेश्चंस करते हैं वहाँ पे बच्चों को कुछ कंफ्यूजन आ जाती है, तो इसलिए मैंने वहाँ पे ही लिखवा दिया था आपका कि डिसऑनर तभी होता है जब ड्रॉई की साइड से डिफॉल्ट होता है। तो यहाँ पे डिफॉल्ट किसके साइड से हुआ है, ड्रॉई के साइड, ड्रॉर के साइड से हुआ है, ना कि ड्रॉई के साइड से। तो पहली बात, there is no dishonour, there is no dishonour, ठीक है। अच्छा, तो अब हम एक्स के बुक्स में एंट्री रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो एक्स क्या करेगा, अब एक्स को आइडली रेमिट करने चाहिए थे वाई को पैसे, एक्स को बोलना चाहिए था दे टोटल चार हजार रुपए से मैंने तेरे को क्रेडिट किया था वाई, उसमें से दो हजार रुपए के बराबर की पेमेंट मैं कर चुका, अब ड्यू डेट पे बचे हुए दो हजार रुपए तू मुझसे ले लियो। तो अगर नॉर्मल केस होता, अगर एक्स नालायक ना होता तो वो नॉर्मली पेमेंट कर देता, वो कहता ले वाई भाई तेरे हिस्से का पैसा तू ले ले, दो हजार रुपए जो बच गए वो मैं तेरे को दे देता हूँ और बात खत्म। ये एंट्री एक्स करता अपनी बुक्स में, लेकिन एक्स नालायक निकला, एक्स ने रेमिट ही नहीं करे, एक्स ने ड्यू डेट पे पैसे रेमिट नहीं करे, तो ये एंट्री अब वो करेगा नहीं, वो एंट्री करेगा नहीं। तो अब क्या हुआ, इसकी जगह फोर्थ अगस्त को सेम डेट पे क्वेश्चन ने क्या बोला आपसे, क्वेश्चन ने बोला सेम डेट में अब वाई ने एक नया बिल ड्रॉ कर दिया। अब इसी डेट पे क्योंकि वाई अप, क्योंकि एक्स अपना हिस्सा रेमिट नहीं कर पाया तो वाई ने एक नया बिल ड्रॉ कर दिया, तो और जिसको एक्स ने एक्सेप्ट करा, यानी इस नए बिल में एक्स, एक्स बन गया ड्रॉई, तो ड्रॉई के लिए बन जाता है ये बिल्स पेबल। तो अब वो एंट्री क्या पास कर देगा, वो बोलेगा Y's account debit to bills payable account. अब ये इसके लिए बिल्स पेबल बन गया और कितने रुपए का है, सात हजार रुपए का, सेवन थाउजेंड रुपीज का।
ठीक है। अच्छा, इसको एक्स ने जाके बैंक के पास से डिस्काउंट करा दिया। अब वो डिस्काउंट एक्स करा रहा है तो वाई, सॉरी, वाई ने इसको, इस बिल को जाके डिस्काउंट करा दिया बैंक से, तो वाई डिस्काउंट करा रहा है तो डिस्काउंटिंग कराने की एंट्री एक्स तो करेगा नहीं क्योंकि डिस्काउंटिंग वाई करा रहा है। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है उसमें से हमें उसने आ, कितने रुपए रेमिट कर दिए, मैं यहीं पे दिखा देता हूं, क्वेश्चन खोल के दिखा देता हूं। उसमें से उसने 6600 रुपए पे डिस्काउंट कराया, जिसमें से उसने 1300 रुपए एक्स को रेमिट कर दिए। तो अब एंट्री क्या हो जाएगी, सेम डेट पे हो रही है फोर्थ अगस्त को, बैंक अकाउंट डेबिट तेरह सौ, तेरह सौ। लेकिन अब आप एक बात सोचो, जब ये सेकंड बिल भी डिस्काउंट हो रहा है, हो रहा है और अब के डिस्काउंट वाई करा रहा है और वाई सारा डिस्काउंटिंग चार्जेस बियर कर रहा है, तो क्या जब इसमें से कुछ हिस्सा एक्स को मिल रहा है तो प्रोपोर्शनेट डिस्काउंटिंग चार्जेस क्या एक्स को नहीं बियर करना चाहिए, है ना? तो proportionate discounting charges X bear करेगा। तो डिस्काउंटिंग चार्जेस है कितने का, डिस्काउंटिंग चार्जेस है कितने का, एक मिनट देना। तो डिस्काउंटिंग चार्जेस है चार सौ रुपए का। चार सौ रुपए का कैसे आया डिस्काउंटिंग चार्जेस? क्योंकि सात हजार में से छह हजार छह सौ ही बैंक से मिले, यानी चार सौ रुपए उसने बैंक ने डिस्काउंटिंग चार्जेस काट दिए। अब इस टोटल डिस्काउंटिंग चार्जेस में से कितना हिस्सा एक्स का होगा ये हमको निकालना होता है, और ये मैं अभी आपको निकाल के बताता हूं, है ना। तो यहां पे हो जाएगा to Y's account, to Y's account. अब एक बात सोचो, अब यहां पे रफ में समझा रहा हूं, सात हजार रुपए का बिल था, छह हजार छह सौ रुपए बैंक से मिले, तो चार हजार चार सौ रुपए का डिस्काउंटिंग चार्जेस हो गया। तो इस छह हजार छह सौ रुपए में से, इस छह हजार छह सौ रुपए में से वाई ने एक्स को कितने दिए, तेरह सौ रुपए दिए, तेरह सौ रुपए दिए। तो आप बोलोगे सर देखो ना, छह हजार छह सौ में से तेरह सौ रुपए वाई ने एक्स को दिए, यानी इसका शेयर कितना बन गया? आप बोलोगे सर तेरह सौ डिवाइडेड बाय छह हजार छह सौ, ये बना एक्स, एक्स <coughs> का शेयर, है ना। तो बस एक्स का अगर शेयर तेरह सौ डिवाइड बाय छह हजार छह सौ है तो इसी रेशियो के बेसिस पे आप चार सौ रुपए को बांट दो, आपका दिमाग ये बोलेगा। लेकिन ऐसा रियल स्टोरी है नहीं, रियल स्टोरी ऐसी है नहीं। रियल स्टोरी क्या है, अब आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना।
जब Y ने 6600 में से 1300 रुपए दिए, 6600 में से 1300 रुपए दिए Y, अ, X को, तो एक बात बताओ, X ने, अ, Y ने सॉरी X से पुराने बिल के 4000 रुपए दे लेने थे, सॉरी दो हजार रुपए लेने थे, है ना। जो पुराने बिल का हिस्सा 2000 का X का था वो तो X ने पे नहीं करा Y को, तो ये 2000 रुपए उसने उससे लेने थे। तो क्या उसने जब सेकंड बिल का पैसा रिमिट किया होगा तो पहले उसने रिमिट करने से पहले 2000 रुपए रिकवर कर लिए होंगे, जो पुराने फर्स्ट बिल के उसका हिस्सा था एक्स का, वो रिकवर करके ही बचा हुआ पैसा, अ, वाई ने एक्स को रिमिट करा होगा। तो एक्चुअली में 6600 में से एक्स का शेयर बना कितना होगा, 2000 रुपए, 1300 प्लस 2000 रुपए, ये शेयर बना होगा एक्स का। यानी अगर मैं इसका टोटल कर दूंगा तो आ जाएगा 3300, है ना। तो न-, जो सेकंड बिल है इसमें एक्स का हिस्सा बना होगा 3300 का, लेकिन वाई ने बोला होगा भाई देख 3300 पूरे रुपए मैं तेरे को नहीं दूंगा, इसमें से पिछले बिल के 2000 रुपए मैं काटूंगा और फिर बचे हुए 1300 रुपए मैं तेरे को दूंगा, ठीक है। तो रियलिटी में एक्चुअल शेयर कितना बन के आया वाई का, एक्स का, सॉरी रियलिटी में बन के आया एक्स का शेयर कितना, 1300 प्लस 2000। तो रेशियो मेरी कितनी बन गई, रेशियो मेरी बन गई 3300 डिवाइडेड बाय 6600, यानी 6600 में से 3300 रुपए बेसिकली एक्स का हिस्सा बना। तो जब हम इस 400 रुपए का शेयर बांटेंगे डिस्काउंटिंग चार्जेस का, तो ये कैसे बटेगा, 3300 डिवाइडेड बाय 6600। इन शॉर्ट सिंपल यही सेम चीज हो गई कि इस 6600 में से 50% हिस्सा एक्स का हो गया, तो 400 रुपए के टोटल डिस्काउंटिंग चार्जेस में से 50% वो खुद बियर करेगा, तो एक्स का डिस्काउंटिंग चार्जेस का शेयर आ जाएगा 200 रुपए का, और वाई को टोटल हम क्रेडिट कर देंगे 1500 से। तो वाई बेसिकली अब क्या बोलेगा, देख एक्स मैं तेरे को ऑल्दो दे रहा हूं 1300 रुपए, लेकिन मैं ये मान रहा हूं कि मैं इसमें से पंद्रह, मैं तुझे एक्चुअली में 1500 रुपए दे रहा हूं, ठीक है। तो यहां तक की हमारी कहानी खत्म हो गई। <clears throat> चलिए जी, अब कहानी में आगे क्या हो रहा है, कहानी में आगे वो बोलता है कि, आ, before the bill is due for payment X becomes insolvent and later 25 paisa in a rupees receive. तो अब क्या हुआ, एक्स ड्रॉई था, सेकंड बिल के लिए एक्स ड्रॉई था, है ना, और वो अब इंसॉल्वेंट हो गया। तो जब उसकी ड्यू डेट आने से पहले, अब यहाँ पे भी सेम चीज हो रही है, बिफोर ड्यू डेट क्वेश्चन बोल रहा है, तो हमको एग्जैक्ट डेट ऑफ इंसॉल्वेंसी नहीं पता, तो मैं इसको यहाँ पे सेम वे में इग्नोर करूंगा जैसे लास्ट क्वेश्चन में मैंने इग्नोर करा था। तो ड्यू डेट आने पे पहली बात, जब ये इंसॉल्वेंसी हो गई तो अब सबसे पहले क्या करेगा, एक्स इंसॉल्वेंट होके, अ, बेसिकली, अ, डिसऑनर की एंट्री पास करेगा। तो डिसऑनर की एंट्री क्या पास कर लेगा वो, bills payable account debit To Y's account, to Y's account. कितने रुपए का बिल था, कितने रुपए का बिल पेबल था? सात हजार रुपए का। तो इस सात हजार रुपए के बिल को वो डिसऑनर करा देगा, सात हजार रुपए को बिल को डिसऑनर करा देगा। कहानी खत्म हो गई। अब, अब क्वेश्चन कहता है कि सिर्फ 25 पैसा in a rupee was recovered from X estate, X के एस्टेट से सिर्फ 25% पैसा रिकवर हुआ, तो उसकी एंट्री क्या करते हैं हम लोग? Y's account debit to bank account, जितना पैसा रिकवर हुआ उसके स्टेट से, और बचे हुए को हम लोग डेफिशिएंसी में डाल देते हैं। अब मेरे को ये बताओ अमाउंट ड्यू टू वाई होगा कितना, अमाउंट ड्यू टू वाई होगा कितना, कितना अमाउंट ड्यू होगा अब इस पॉइंट पे वाई की तरफ। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक वर्किंग नोट में वाई का अकाउंट बनाना पड़ेगा, एक वाई का आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा, जिससे आपको पहले निकालना पड़ेगा कि भाई कितना अमाउंट ड्यू है, कितना अमाउंट ड्यू है। तो आप कैसे बनाओगे, अब सारी जो हमने ऊपर से लेके एंट्रीज पास करी ना, सबको पोस्ट करते रहोगे वाई में। तो पहली एंट्री में हमने वाई को 4000 से क्रेडिट किया था बी आर से, तो हम क्रेडिट कर देंगे बाय बी आर 4000। उसके बाद क्या हुआ, आगे देखो नेक्स्ट एंट्री में वाई कहां पे हो रहा है, वाई यहां पे 2000 रुपए से डेबिट हो रहा है, है ना। उसमें से 1960 टू बैंक से और टू डिस्काउंटिंग चार्जेस 40 से, तो इसको डाल देते हैं टू बैंक 1960 और टू डिस्काउंटिंग चार्जेस 40, खत्म। उसके बाद अगला वाई का कहां पे आ रही थी बात, वाई की बात यहां पे आ रही थी। वाई यहां पे 7000 रुपए से डेबिट हो रहा था, तो यहां लिख देंगे टू बिल्स पेबल 7000 रुपए। मैं कुछ नहीं कर रहा, जो भी जनरल एंट्रीज हमने पास करी उसको खाली वाई के अकाउंट में पोस्ट कर रहा हूं। अब फिर यहां पे ये एंट्री हो गई, तो बाय, यहां पे वाई 1500 रुपए से क्रेडिट हो रहा है, 1300 रुपए बैंक से और डिस्काउंटिंग चार्जेस के 200 रुपए, तो ये आ जाएगा बाय बैंक 1300 रुपए और बाय डिस्काउंटिंग चार्जेस 200 रुपए। खत्म हो गया। अच्छा, उसके बाद डिसऑनर की एंट्री में यहां पे वाई 7000 रुपए से क्रेडिट हो रहा है, तो बाय बिल्स पेबल अकाउंट 7000 रुपए।
ठीक है? तो इतनी सारी एंट्रीज पास करने के बाद अब देखो बैलेंस मेरा किधर बच रहा है। तो टोटल कितना आ रहा है? चार पांच तीन सौ, पांच पांच सौ, बारह पांच सौ यहां का टोटल आ रहा है। इसमें से दो हजार और कैलकुलेटर पर कर लेते हैं, बारह पांच सौ में से दो हजार गए और सात हजार गए, तो कितने बच रहे हैं यहाँ पे देखो तीन हजार पांच सौ रुपए बच रहे हैं टू बैलेंस सीडी। यानी एक्स वाई को अब सारी चीजें होने के बाद साढ़े तीन हजार रुपए ओ करता था, साढ़े तीन हजार रुपए ओ करता था। ठीक है, तो अब वाई के अकाउंट को हम साढ़े तीन हजार रुपए से डेबिट कर देंगे, लेकिन इस साढ़े तीन हजार में से वो सिर्फ पच्चीस परसेंट ही दे पाया, इस साढ़े तीन हजार में से वो सिर्फ ट्वेंटी फाइव परसेंट ही दे पाया और रिमेनिंग सेवेंटी फाइव परसेंट डेफिशिएंसी में चला गया जो वो नहीं दे पाया। तो बस इसको बांट दो, साढ़े तीन हजार इंटू पच्चीस परसेंट, तो ये कितना आ रहा है एट सेवेंटी फाइव, और डेफिशिएंसी में कितना चला जाएगा two six two five, two six two five. ये है आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका क्या कहते हैं <clears throat> Accommodation Bill का क्वेश्चन। मैं आपको बता देता हूं आपके स्टडी मटेरियल में, आपके स्टडी मटेरियल में Illustration नंबर टेन से लेके जो ट्वेल्व है, टेन इलेवन ट्वेल्व, ये इसी पे बेस्ड है, इसी तरह के क्वेश्चन है। दूसरी बात, Illustration नंबर ट्वेल्व अगर आप आओगे देखोगे, ये अनिल अनिल और संजय वाला क्वेश्चन है, अनिल और संजय वाला क्वेश्चन है Illustration नंबर ट्वेल्व। टेन इलेवन ट्वेल्व तीनों एक जैसे हैं, बिल्कुल सेम फंडे पे बेस्ड क्वेश्चन है। और Illustration नंबर जो ट्वेल्व है अनिल और संजय वाला, इस क्वेश्चन के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन पे छोड़ दूंगा, तो आप उसको चेकआउट भी कर सकते हैं, आप अपने आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, और अगर आपको कोई कंफ्यूजन होती है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा। ठीक है, ओके, ये बात तो मेरी खत्म हो गई। अब आप लोग ट्राई करना Accommodation Bill का जो मोस्टली इंपॉर्टेंट जो आपका क्वेश्चन का टाइप था वो मैं आपके साथ डिस्कस कर लिया। एक और टाइप ऑफ क्वेश्चन आपके स्टडी मटेरियल में दे रखा है, Illustration नंबर नाइन, Illustration नंबर नाइन। तो इस इलस्ट्रेशन को आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना और एक बार आप ट्राई करके देखना। ठीक है, तो Illustration नंबर नाइन आप एक बार करना, इस पूरा करने के बाद एक बार पढ़ के समझ के करने की कोशिश करना। अगर आपसे हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप कहते हो कि नहीं Illustration नाइन हमसे नहीं हो रहा, तो आप इस वीडियो लेक्चर के कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, तो मैं Illustration नाइन के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। ठीक है, क्योंकि ये लेक्चर अब ऑलरेडी बहुत लेंदी हो चुका है, तो मैं अगर Illustration नाइन कराने बैठ गया तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, वो मैं चाहता नहीं। और इसके अलावा और कुछ बचा नहीं, कॉन्सेप्चुअली पूरा चैप्टर आपका खत्म हो चुका है, सब कुछ खत्म हो गया है। इसके अलावा एक बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट बच रहा है, छोटा सा कॉन्सेप्ट बच रहा है, लास्ट कॉन्सेप्ट आपका ये bills receivable and bills payable book. तो ये आप एक बार पढ़ लेना खुद से। मैं एक्सपेक्ट नहीं करता कि इससे कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, तो इसलिए इतना मुझे इंपॉर्टेंट नहीं लगता। तो आप एक बार रीड कर लेना, बहुत छोटा सा है। बेसिकली क्या है कि, अ, बिल्स रिसीवेबल बुक और बिल्स पेबल बुक एक सब्सिडरी बुक होती है, है ना। तो जो, जो बिजनेसेस में बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेबल के बहुत सारे ट्रांजैक्शंस रहते हैं, तो वो लोग इस बुक को बनाते हैं, बस ये फंडा है। और उसका एक छोटा सा आपको दोनों का भी फॉर्मेट दे रखा है, तो आप एक बार इसमें नजर मार लेना, एक बार रीड करके देख लेना। अगेन जैसा कि मैंने बोला कि I don't expect कि यहाँ से कोई एग्जाम में बहुत सवाल आने के चांसेस हैं, इसलिए मैं इस पे ऊपर ज्यादा टाइम देना नहीं चाहता। थोड़ा सा एक दो छोटी मोटी चीजें आप खुद भी पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये हो गई आपकी बात खत्म, ठीक है। तो मैंने आपको बोला Illustration 9 जो आपका है ऑन Accommodation Bill, ये आपको अपने आप से ट्राई करना है, बल्कि मैं आपको होमवर्क लिखवा देता हूं। <clears throat> होमवर्क लिख लेना आप, कुछ नहीं है homework, remaining illustrations and practical questions आपके होमवर्क में है। इसमें से दो क्वेश्चन ऐसे हैं, एक है Illustration 9, एक है Illustration 9 और एक और है, हाँ Illustration 9 और एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन था, मैं नंबर ढूंढ लेता हूं इसका कहाँ है। अरे भाई कहाँ गया। हम्म, और प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर 3 है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन 3, ठीक है। तो इन दोनों क्वेश्चंस पे मैं शायद सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, सेपरेट वीडियो बना दूँगा इफ डाउट, अगर बच्चों को डाउट आता है इन दोनों क्वेश्चन में नहीं कर पाते, तो इन दोनों क्वेश्चंस पे मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूँगा रिकॉर्ड करके। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को इस माइंडसेट से नहीं करना कि भाई इस पे हम ट्राई भी नहीं करेंगे, आप ट्राई करना दोनों भी क्वेश्चन, ठीक है। बाकी सारे क्वेश्चन तो आप कर लोगे, वो बाकी सारे क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है। ये दोनों ऐसे क्वेश्चन है जो हो सकता है जिन पर आप अटक जाओ, तो आप ट्राई करके देखना। अगर आपको नहीं समझ आता तो आप इसी वीडियो लेक्चर के, प्लीज कोई और वीडियो में नहीं, इसी वीडियो में कमेंट करके बता देना, मैं आपके कमेंट देखूँगा। हो सकता है मैं कम्युनिटी पोस्ट पे एक पोल भी डाल दूँ इसके ऊपर, और उसके बेसिस पे मैं देख लूँगा कि इस पे मुझे अलग वीडियो बनानी है कि नहीं, ठीक है। अगर मुझे लगेगा, अगर मुझे लगेगा कि मेजोरिटी बच्चे नहीं कर पा रहे, अटक रहे हैं, तो उस केस में मैं इन दोनों क्वेश्चंस के ऊपर सेपरेट वीडियो बना दूँगा। इस वीडियो में मैं अगर मैं डिस्कस करने लग जाऊँगा तो एक तो बहुत हेवी हो जाएगा लेक्चर, है ना, और, अ, लंबा भी हो जाएगा लेक्चर, लेंदी हो जाएगा, जो मैं नहीं चाहता।
ठीक है, तो आई होप ये आप समझ गए होंगे और बाकी सारे कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में घुस गए होंगे। तो अगर आपको वीडियो लेक्चर हेल्पफुल लगा है, बेनिफिशियल लगा है, तो भैया सपोर्ट प्लीज करना मेरे को, इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। <clears throat> फ्यूचर लेक्चर्स की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो मुझे अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, हंसी खुशी रहिए, एक दूसरे की मदद करते रहिए और पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़ाई करते रहिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and take care.